आप सभी लोगों का स्वागत है इस सीरीज़ में। तो अभी तक हम लोगों ने यूपी सेक्शनल टेस्ट में 18 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया था। चलिए अब आगे कोशिश करेंगे कि जल्दी जल्दी इसको कंप्लीट किया जाए और काफ़ी कुछ जानने और समझने के लिए हमारे पास है इसमें। देखिए उन्नीसवां नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बार इंग्लिश में देख लेते हैं, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, फिर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि जो एविडेंस है पैलियोलिथिक सिविलाइजेशन का, वो उत्तर प्रदेश में आपको कहाँ देखने को मिलता है? बेलन घाटी में। ये बेलन घाटी कहाँ पर है? प्रयागराज में। सिंगरौली जिले में भी हमें देखने को मिलता है पैलियोलिथिक सिविलाइजेशन जो कि सोनभद्र में है, और चकियाँ जो कि चंदौली में पड़ता है वहाँ भी हमें देखने को मिलता है। ये जो साइट है पैलियोलिथिक साइट, एक बहुत ही ज़बरदस्त एक मूर्ति है मदर गॉडेस की, एक देवी जी की मूर्ति मिली हुई है यहाँ पे, वो हड्डियों की बनी हुई है। ये कहाँ से हमें मिला है? ये बेलन घाटी में ही हमें मिला है, लेकिन लोहंडा नाला वो क्षेत्र है जहाँ से हमें ये मूर्ति प्राप्त हुई है, हड्डी की बनी हुई है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है या फिर गलत है, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश में प्रश्न ये है कि उत्तर प्रदेश में जो पूरा पाषाण कालीन सभ्यता है, जो पैलियोलिथिक सिविलाइजेशन जो अभी हम लोगों ने देखा, इसके साक्ष्य प्रयागराज की बेलन घाटी, सोनभद्र की सिंगरौली घाटी और चंदौली के चकिया में हमें मिलते हैं और मिले हैं। बेलन घाटी में एक आपका लोहंडा नाला है, उसके पास हड्डी से बनी हुई देवी माँ की एक सौंदर्य प्रतिमा भी हमें मिली है। अब इसमें से आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है और गलत है। देखिए इसका दोनों ही स्टेटमेंट सही है, ठीक है। ये आपको इसमें से नाम क्या क्या याद रखना है, ये लोहंडा नाला वाला आपको क्षेत्र याद रखना है। बेलन घाटी के बारे में जान जाइए कि ये प्रयागराज में आपका अधिकतर इसका हिस्सा पड़ता है, क्योंकि बेलन नदी आपकी आके तमसा नदी में मिल जाती है और वो आके आपकी फिर गंगा में मिल जाती है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा। देखिए इंग्लिश के लिए एक बार इसको आप पढ़ लीजिएगा, इंग्लिश का सॉल्यूशन और हिंदी साथ में ही है। देखिए बेलन घाटी जो है, ये इसको देख लीजिए कि पैलियोलिथिक साइट है, उसकी महत्वपूर्ण एक नाम है बेलन घाटी, ठीक है। अब इसमें देखिए होता क्या है कि ये बेलन नदी जो है यहाँ पर ये घाटी मौजूद है, ये सोनभद्र से निकलती है, ठीक है। तो आपका ये सोनभद्र जिला जो है, सोनभद्र जिला, सोनभद्र जिले से ये आपकी बेलन नदी ऐसे निकलती है। अब ये बेलन नदी निकलती है और टोंस नदी या जो तमसा नदी है वो उसमें जाके मिल जाती है, जो कि गंगा जी में जाके मिलती है सिरसा के पास में। अब देखिए है क्या, इधर से आती है आपकी यमुना, इधर से आती है आपकी गंगा, तो ये आपका क्या हो गया प्रयागराज, है ना, ये आपका हो गया प्रयागराज। अब प्रयागराज से आप आगे बढ़ेंगे वाराणसी की तरफ, मतलब मिर्जापुर होते हुए वाराणसी की तरफ जब बढ़ेंगे तो बस ठीक संगम से 34 किलोमीटर, 30-40 किलोमीटर जब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ एक आपको शहर देखने को मिलता है जिसका नाम है सिरसा, सिरसा टाउन है ना, सिरसा। सिरसा में आके आप देखेंगे कि एक नदी आके गंगा जी में ऐसे मिलती है, इसकी सहायक नदी है। इसका क्या नाम है? इसका नाम तमसा नदी बोल दीजिए, ठीक है, या टोन्स, टोन्स रिवर, टोन्स नदी, तमसा नदी, इसका नाम है। इसमें आके आपकी बेलन नदी मिलती है, ठीक है। ये ये नदी जो है आपकी, ये है बेलन नदी। और ये बेलन नदी कहाँ से निकलती है? ये निकलती है आपकी सोनभद्र के पहाड़ों से। तो सोनभद्र के पहाड़ों से होते हुए ये आपकी आके किसमें मिल रही है? तमसा में। तमसा आके सहायक नदी है तमसा किसकी? गंगा जी की। और गंगा ये यहाँ कहाँ पे आके इनका मिलन होता है? तो सिरसा में होता है, जो कि चौंतीस किलोमीटर आगे है प्रयाग संगम के बाद, ठीक है। ये कहने का कुल मिला के बात है। इंग्लिश में आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा पॉज करके। चलिए अब इसको देखते हैं आगे, इसमें हम क्या-क्या जान सकते हैं। देखिए, पूरा पाषाणकालीन स्थलों में बेलन घाटी का प्रमुख नाम है, ठीक है। यह बेलन नदी की घाटी में स्थित है जो सोनभद्र जिले से निकलती है, जैसा हमने ऊपर देख लिया, और ये टोंस या तमसा नदी में जाके मिलती है। जो टोंस या तमसा नदी अनंतः कहाँ जाके मिलती है? गंगा जी में मिलती है। कहाँ पे मिलती है? ये मिलती है सिरसा शहर में। यूपी में प्रयाग के पास बेलन घाटी एक ऐसा स्थल है जहाँ पे आपको पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण और नवा नव पाषाण कालीन तीनों ही स्थल मिलते हैं यहाँ पे। मतलब ये आपके पैलियोलिथिक, ये हो गया पैलियोलिथिक पूरा पाषाण, मध्य पाषाण हो गया मीजोलिथिक और नव पाषाण कालीन स्थल हो गए आपके नियोलिथिक। तो तीनों ही तरह के जो युग थे आपके, उनके इस कुछ न कुछ अवशेष, कुछ न कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बेलन घाटी में, ठीक है। उसके बाद आप ये देख लीजिएगा कि इसमें जो भी ये खोज हुआ है, उत्खनन हुआ है, इसका श्रेय इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के पूर्व विभागाध्यक्ष, ये जो आपका आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का, इसके फाउंडर या जनक ही आपके ये जी आर शर्मा जी थे, प्रोफेसर जी आर शर्मा जी। तो इनका काफ़ी जगह रोल रहा है यूपी में बहुत जगह उत्खनन करने का, इनका नाम आप अक्सर काफ़ी जगह पे पढ़ेंगे। अब देखिए इसमें कुछ स्थल हैं जिनके बारे में हम अलग से आगे भी प्रश्न देखेंगे और इस पर यूपीपीसीएस और RO ARO दोनों में कई बार प्रश्न बने हैं। उसमें जैसे एक स्थल कौन सा है आपका पूरा पाषाण युग के, सराय नहर राय, महदहा है ना, दमदमा या दमदम, दमदम के नाम से भी होता है। तो महादहा है, दमदम है, सराय नहर राय है, ये सब जो स्थल हैं ये आपके हैं प्रतापगढ़ जिले में। अब ये दम, दमा के बारे में आप देखेंगे, चलिए आगे प्रश्न में आप देख ही लेंगे इस सब के बारे में, लेकिन ये साइट, ये जो स्थल है आपको बार बार रिवाइज करना है। सराय नहर राय, महादहा और दमदम, दमदमा या दमदम आपको देखने को मिलता है। फिर ये चुपानी मांडो, ये चुपानी मांडो है प्रयागराज में। अब देखिए चुपानी मांडो क्या है, यहाँ पे आपको मध्य पाषाण युग के ज़्यादा चीज़ें देखने को मिलती हैं, है ना। मध्य पाषाण युग में तो आता ही है, लेकिन इसमें आपको साथ में नव पाषाण कालीन युग जो आपके नियोलिथिक साइट, नियोलिथिक एज था, उसके भी बहुत सारे आपको औजार, आपको बर्तन, मिट्टी के बर्तन आपको देखने को मिलते हैं। तो उससे हमें ये आइडिया लगता था कि देखिए मिट्टी के बर्तन वैसे भी इतिहास में आप पढ़ेंगे कि जब हम खेती शुरू करते हैं तो हमारे पास पहले क्या था, पहले हम शिकार करते थे या फिर हम फल वगैरह ये सब तोड़ के ले आते थे और उसको इकट्ठा करके अपने पास रखते थे। कुछ दिन का हमारे पास स्टॉक होता था खाने पीने का, उसके बाद फिर से हम इन चीज़ों को ढूँढने के लिए जंगल में चले जाते थे। बाद में जब हमने खेती की शुरुआत कर दी तो हमारे पास इतना अन्न, इतना अनाज उत्पन्न होने लगा कि हमें उसके भंडारण के लिए सोचना पड़ा। अब भंडारण क्यों करना पड़ा? क्योंकि आपके पास इतना अनाज है कि आप एक दो दिन, चार दिन नहीं बल्कि आप महीनों तक उससे खा पी सकते हैं। तो आपको जब भंडारण करने की ज़रूरत पड़ी तो हमने बड़े-बड़े मिट्टी के बर्तन बनाने शुरू कर दिए। और जब हम भंडारण करना शुरू करते थे तो हमें रोज़ रोज़ जाके शिकार करना और फलों को इकट्ठा करना ये इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। तो हमें उस मिट्टी के बर्तनों से आइडिया लगना शुरू हो जाता था कि यहाँ पर पूरा पाषाण काल से या मध्य पाषाण काल से, मध्य पाषाण काल से हम नव पाषाण युग की तरफ बढ़ना शुरू किए थे। तो उस तरीके के जो मिट्टी के बर्तन हैं वो आपको यहाँ पे चौपानी मांडो में देखने को मिलता है। इसलिए चौपानी मांडो स्थल मीजोलिथिक यानी मध्य पाषाण काल के लिए भी हैं, जाने जाते हैं। और जब आप बात करेंगे नव पाषाण काल के लिए तो उसके लिए भी ये जाने जाते हैं। एक बदलाव, ट्रांजिशन देखने को मिलता है चौपानी मांडो में। तो चौपानी मांडो कहाँ है इतना आपको कम से कम पता होना चाहिए, प्रयागराज में है। और ये जो तीन नाम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सराय नाहर राय, महादाहा और दमदमा। दस दस बार रिवाइज कर जाइए कि ये नाम कहाँ पर है, प्रतापगढ़ जिले में पड़ते हैं। सराय नाहर राय, देखिए यहाँ जो लिखा हुआ है, सराय नाहर राय नामक मध्य पाषाण, मध्य पाषाणिक पुरास्थल उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में है, ठीक है। गोखुर झील के किनारे ये है। तो मान लीजिए इतना डीप नहीं भी जाता, लेकिन एक बार आप देख लीजिएगा कि गोखुर झील के किनारे पर स्थित है और इस पूरा स्थल की खोज केसी ओझा ने की थी। ये हिंदी में आपका है, इसको पॉज करके आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये यहाँ से जैसे मान लीजिए है, इसको ऐसे कर देते हैं, ठीक है। ये हिंदी के लिए है ये पूरा, इसको अच्छे से देख लीजिएगा आप लोग। और जो इंग्लिश में जिनको रिवाइज करना है वो आप लोग इसको पॉज करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। एक और स्टेटमेंट है, अब ये क्या है, अब इसी स्थल से ही जुड़ा हुआ है। देखिए इसको जल्दी जल्दी देख लेते हैं, फिर हिंदी में भी है। इंग्लिश में यही लिखा हुआ है कि कोलडीहवा, ये देखिए कुछ स्थल के नाम है। कोलडीहवा जो है वो नियोलिथिक साइट है, नवपाषाण युग से जुड़ा हुआ स्थल है, जो कि आपके बेलन नदी के किनारे पड़ता है प्रयागराज में। दूसरा है लहुरा देव, एक नियोलिथिक साइट है जो कि आपका संत कबीर नगर जिले में है। फिर लिखा है कि लहुरा देव को ही अब ऐसे धीरे धीरे माना जाने लगा है कि यही सबसे प्राचीन स्थल है जहां पर हमारे भारतीय उपमहाद्वीप इंडियन सब कॉन्टिनेंट में खेती की शुरुआत हुई थी, ठीक है। अभी हम मेहरगढ़ को जानते हैं बलूचिस्तान में, मेहरगढ़ का नाम याद रखिएगा, है ना। मेहरगढ़ जो आप लोग पढ़ते हैं ना बलूचिस्तान में, उसको अभी हम याद रखते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे खेती वगैरह शुरू हुई थी चावल की। और जो अपना सबसे पूर्व स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का, वो आलमगीरपुर है, जैसा हमने पिछले वीडियो में भी देखा था, जिसे हम परशुराम का खेरा भी कहते हैं। तो ये याद रखिएगा कि मेरठ में जो आपका आलमगीरपुर है, जो सबसे पूर्वी स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का, इंडस वैली सिविलाइजेशन का, ठीक है, ये आपका उन्नीस में हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि इसकी, इसका आपका क्या हुआ था, खुदाई से इसमें मिला था, निकला था, और यज्ञदत्त शर्मा जी थे जिन्होंने इसको खुदाई करके पता लगाया था उन्नीस में। तो इससे हम परशुराम का खेरा भी बोलते हैं, इस बात को आपको ध्यान देना है कि क्या बोलते हैं, परशुराम का खेरा। तो अगर आप कहीं नोट कर रहे हैं तो उसी के बगल में नोट कर लीजिएगा कि हाँ, परशुराम का खेरा हम लोग आलमगीरपुर को कहते हैं, जो कि आपका सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल है मेरठ जिले में। और बाकी जो, बाकी कुछ जिलों के जो थे सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल, उसे आप रिवाइज कर लीजिएगा। चलिए, तो ये चार हमारे सामने स्टेटमेंट है, ठीक है। एक दिया हुआ है कि कोलडीहवा नवपाषाणकालीन स्थल है जो प्रयागराज में बेलन नदी के तट पर स्थित है, ये बिल्कुल सही है। लहुरादेव नवपाषाणकालीन स्थल है जो संत कबीर नगर जिले में है, ये भी ठीक है, संत कबीर नगर जिले में लहुरादेव है। लहुरादेव को अब संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का सबसे प्राचीन स्थल स्वीकार किया जाने लगा है, ये भी ठीक है। इसी तरह का स्टेटमेंट था न्यूज़पेपर में और गवर्नमेंट के एक दो डॉक्यूमेंट में कि अब इसे स्वीकार किया जाने लगा है। मान लीजिए यही इस तरह की हूबहू लाइन उठ के आती है तो आप इसी को ठीक मानिएगा, वरना मेहरगढ़ जो आप पढ़ रहे हैं ऑप्शन में रहेगा तो उसी को ठीक करिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर को परशुराम का खेड़ा के नाम से भी जाना जाता है, ये भी ठीक है। तो ये चारों ही स्टेटमेंट ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन देने का मकसद था कि आपको फैक्ट पता चल जाए और जो भी लोग टेस्ट दिए या जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं आप लोगों का नॉलेज बढ़ जाए। इस तरीके के प्रश्न में हमेशा ये तीनों सही, चारों सही, इस तरह के प्रश्न बना दिए जाते हैं कभी-कभी। चलिए फिर हमारे सामने एक है, अच्छा ये प्रयागराज से जुड़ा हुआ प्रश्न है, ठीक है। प्रयागराज से जुड़ा हुआ क्या है, इसको इंग्लिश में एक बार आप लोग देख लीजिए, ठीक है, पॉज करके इंग्लिश में देख लीजिएगा। देखिए प्रश्न क्या है, प्रश्न ये है, प्रयागराज से जुड़ा हुआ है कि 1575 ईस्वी में अकबर ने प्रयागराज का नाम बदलकर इलाहाबाद कर दिया, ठीक है। वहां पे इलाहाबाद का किला आप लोग देखते हैं तो इलाहाबाद का किला जो है वो अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में बनवाया था, एक ये स्टेटमेंट है। तीसरा वाक्य क्या है, अठारह सौ अंठावन ईस्वी में इसे आगरा एवं अवध के संयुक्त प्रांत की राजधानी बनाया गया। अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हो गई थी पूरी। अठारह सौ अंठावन में आपका भारत सरकार अधिनियम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट भी आया था, जिसमें बहुत सारे जगहों की स्वायत्तता बताई गई, अब रजवाड़ों को अपने अधीन नहीं लिया जाएगा, उन मतलब ज़बरदस्ती से, जिस तरीके से लॉर्ड डलहौजी के समय में आपको पॉलिसी देखने को मिली थी।
डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स वाली, तो ये सब आपका अब बंद हो रहा था। तो एक संयुक्त प्रांत जब बना आगरा और अवध को मिला के, ठीक है, आगरा और अवध को मिला के एक संयुक्त प्रांत बनाया गया, तो उसकी राजधानी प्रयागराज को ही रखी गई अठारह में। और चौथा क्या लाइन है? चौथा है कि खुसरो बाग, खुसरो बाग वहाँ पे काफ़ी एक फेमस प्लेस है, वहाँ पे सम्राट जहांगीर और सुल्तान बेगम के सबसे बड़े बेटे खुसरो का कब्र स्थित है, इसलिए इसको खुसरो बाग भी कहा जाता है। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, इसका सारा आंसर सही है, ठीक है। तो पन, तो इतना कम से कम ये याद रखिएगा। एक ये इंपॉर्टेंट है कि अट्ठारह में इसे आगरा एवं अवध के संयुक्त प्रांत की राजधानी बनाई गई। ये भी इंपॉर्टेंट है कि पंद्रह सौ तिरासी में इलाहाबाद किला बनवाया गया था और प्रयागराज का नाम बहुत पहले तो नाम बदला नहीं गया है इलाहाबाद से, तो हो सकता है कि आरओ में इस स्टेटमेंट को यूज़ ही कर लें। तो भी आप ध्यान रखिएगा कि अच्छा पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में अकबर ने प्रयागराज का नाम बदलकर इलाहाबाद कर दिया था। और खुसरो बाग भी है, ये भी सही है, इसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये खुसरो बाग है, आप देख रहे हैं, थोड़ा थोड़ा आपको ऐसा लग रहा होगा ना ताजमहल टाइप का कुछ छोटा सा एक रेप्लिका टाइप का उसका एक वो बनाया गया है, मॉडल टाइप का, ये आप देख रहे हैं खुसरो बाग है। यहाँ पे थोड़ा सा स्टेटमेंट दिया हुआ है, हाँ चलिए इसको थोड़ा सा देख ही लेते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, ऊपर इंग्लिश में है, इंग्लिश में आपने देख लीजिएगा। खुसरो बाग में तीन शानदार ढंग से डिजाइन किए गए हैं बलुआ पत्थर के, ठीक है, बलुआ पत्थर के मकबरे हैं इसमें जो मुगल राजघरानों को श्रद्धांजलि देते हैं, ठीक है। इसमें कौन कौन है उनके नाम शामिल हैं और ये थोड़ा सा उनके बारे में बता दिया गया, तो इसको पॉज करके आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए ये देखिए इलाहाबाद का किला है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे, और किस साल इसको बनवाया गया था, ये पंद्रह सौ तिरासी में, ठीक है। ऐसे भी याद कर सकते हैं कि उन्नीस सौ तिरासी का वर्ल्ड कप हम लोग जीते थे, तो चार सौ साल पीछे चले जाइए, कहाँ पहुँच गए पंद्रह सौ तिरासी, और पंद्रह सौ तिरासी में ये क्या दिख रहा है, आठ, आठ साल पीछे चले जाइए तो कहाँ पहुँच गए पंद्रह सौ पचहत्तर। तो इसमें आपको क्या पंद्रह सौ पचहत्तर में स्पेशल था पीछे कि प्रयागराज जो था उसका नाम बदलकर इलाहाबाद कर दिया था अकबर ने। तो पहले ऐसा था कि अकबर वहाँ पर आए थे, उनको काफ़ी ये मंत्रमुग्ध वाली जगह मिली कि अरे इसको देख के तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि संगम का तट है, हरा भरा जगह है, बहुत अच्छा दृश्य लगा उनको। तो उनको लगा कि इसका ये तो इसका नाम इलाहाबाद रख देते हैं। और उसके बाद उन्होंने वहाँ किला बनवाना शुरू किया और आठ साल के बाद वो वहाँ पर आए और उन्होंने किला का अनावरण किया। चलिए आगे देखते हैं। ये इलाहाबाद किला के बारे में कुछ चीज़ है कि इलाहाबाद का किला उत्तर प्रदेश में, भारत में कहाँ बन, ये कब बनवाया गया, पंद्रह सौ तिरासी में सम्राट अकबर द्वारा बनाया गया था। यह किला गंगा नदी के संगम के पास यमुना के तट पर स्थित है। यह अकबर द्वारा बनाया गया सबसे बड़ा किला है। ये, ये भी अच्छा स्टेटमेंट है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि हमें लगे कि फतेहपुर का किला सबसे बड़ा होगा, कोई और बड़ा होगा, लेकिन सबसे बड़ा किला अकबर ने इसी किले को बनवाया था। ये सबसे बड़ा किला था। और इसी किले के अंदर आपको तीसरे शताब्दी का अशोक स्तंभ भी देखने को मिलता है। काफ़ी ऊंचा एक अशोक स्तंभ है। अभी ये किला जो है वो इंडियन आर्मी के अंडर में है, तो कभी आपको घूमने का भी मन करे, जाने का मन करे तो परमिशन लेके जाना पड़ता है। इसी में आपको वट वृक्ष वगैरह भी देखने को मिलता है। तो अशोक स्तंभ है इसमें सामने रखा हुआ है।
करीब करीब तीस पैंतीस फीट के आसपास का होगा। Which one of the following districts, अच्छा अब यहाँ पर देखिए क्या है, जिला और उत्पाद, जो हमें पता है ना कि एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम है, उस उस लिस्ट को एक बार आप लोग देख लीजिएगा। जो एक जिला एक उत्पाद वाला है उसमें बहुत सारे तो आप लोगों को एक आइडिया लग जाता है, जो आपको बिल्कुल लगे कि आइडिया नहीं लग रहा है उसी को बस को नोट कर लीजिएगा। ऐसे 20-25 जिले या 15 जिले होंगे अधिक से अधिक, इंपॉर्टेंट वाले देख जाइएगा सारे और उसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम के पहले देख लीजिएगा। 2 से 3 प्रश्न कहीं ना कहीं किसी स्टेटमेंट में या सुमेलित करने में इस तरीके से आ जाते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें अभी हमारे सामने कौन से 4 ऑप्शन दिए हुए हैं। सहारनपुर दिया हुआ है, सहारनपुर में लिखा हुआ है कि लकड़ी पर नक्काशी होती है, हाँ होती है, लकड़ी का काम वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सहारनपुर में, और पेपर का, पेपर मिल भी खूब देखने को मिलेंगे आपको। इसीलिए आईआईटी रुड़की का आप देखेंगे कि एक वहाँ पर कॉलेज भी बना हुआ है। जब भी आप सहारनपुर से देहरादून जाने की कोशिश करेंगे या फिर आगे जाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सहारनपुर में, ठीक है। पेपर मिल के लिए काफ़ी काम होता है। आईटीसी भी आपका वहीं पर है, आईटीसी का जो कॉपी वगैरह आता है, क्लास क्लासमेट जो कॉपी होती है आईटीसी की, वो भी यहाँ पे फैक्ट्री है सहारनपुर में ही। तो सहारनपुर में लकड़ी पर नक्काशी होती है, बिल्कुल ठीक है, वुड कार्विंग होती है। कुशीनगर, कुशीनगर अब आप एकदम नेपाल बॉर्डर पे पहुँच गए उधर। कुशीनगर में गेहूँ का डंठल से हस्तशिल्प उत्पाद, अच्छा ये इस तरह के प्रोडक्ट बनाए जाते हैं जो गेहूँ के डंठल से बनाए जाते हैं, बड़े खूबसूरत से उत्पाद होते हैं। तो ये आपके कुशीनगर में बनाए जाते हैं लिखा है। अमेठी में मुंज प्रोडक्ट्स, अमेठी का मुंज उत्पाद है, ये बिल्कुल ठीक है। और बांदा, देखिए बांदा अगर आप सोच भी रहे हो, कभी-कभी ऐसे आप सोच सकते हैं एग्जाम में आपको नहीं आइडिया लग रहा है कि शाहजार पत्थर शिल्प होता है कि नहीं, शाहजार पत्थर का काम होता है कि नहीं, तो देखिए बांदा की लोकेशन देखिए, बांदा डायमंड के लिए भी फेमस है, बुंदेलखंड में पड़ता है, तो चांस आप ले सकते हैं कि यहाँ पे ये काम हो सकता होगा। तो ये ठीक है, ये सहारनपुर भी ठीक है, अमेठी वाला मुंज प्रोडक्ट भी ठीक है, लेकिन ये कुशीनगर वाला गलत है, ठीक है। कुशीनगर में गेहूं का डंठल वाला उत्पाद वाला काम नहीं होता है, ये बहराइच में होता है, ये बहराइच में, ये बहराइच अब आप लोग को याद आ रहा होगा, पीलीभीत के बगल में लखीमपुर खीरी था, लखीमपुर खीरी के बगल में बहराइच, और बहराइच में ही आपका कटरनिया घाट है ना, कटरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या कटरनिया घाट जो हम लोग वन वन्य जीव अभ्यारण्य पढ़ते हैं, वो आपका कहाँ पर है, बहराइच में ही है। तो यहाँ पर आपको गेहूं का डंठल से उत्पाद देखने को मिल सकता है। अब ऐसे भी आप सोचिए कि तराई वाला क्षेत्र है बहराइच, तो वहाँ पर तराई में आपको बड़े-बड़े घास और इस तरीके के पौधे पेड़ देखने को मिलेंगे, तो हो सकता है कि फिर आप वहाँ उनके डंठल इतने मोटे हों कि आप उनसे कुछ चीज़ बना सकें। तो इस तरीके से कुछ कभी-कभी आप सोच सकते हैं मैप के हिसाब से, ज्योग्राफी के हिसाब से, लोकेशन के हिसाब से। इसीलिए एक आइडिया आपके पास रफ आइडिया होना चाहिए अच्छे से कि कहाँ पर कौन सा जिला पड़ता है। तो देखिए ये लकड़ी का काम कहाँ पर हो रहा है, सहारनपुर में हो रहा है, इसको पढ़ लीजिएगा।
ये लकड़ी पर नक्काशी देखिए, लकड़ी पे कितनी अच्छी नक्काशी है। ये सहारनपुर जिले का है और ये 400 वर्ष हो गए, इतने पुराने समय से चले आ रहे हैं। अधिकतर इसमें ना शीशम, शीशम की लकड़ी इस्तेमाल होती है। बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट बनते हैं इसमें। उसके बाद देखिए मूंज प्रोडक्ट, ये मूंज उत्पाद आपको कहाँ देखने को मिलेगा? अमेठी में, ठीक है। फुट मैट, कैरी बैग, रस्सियाँ, पेन स्टैंड, कुर्सियाँ, हर तरह के प्रोडक्ट इसमें बनाए जाते हैं। होगा। ये देखिए ये मूंज है, मूंज के उत्पाद से ये बनाया गया है अमेठी में। उसके बाद से ये है wheat stalk handicraft products Bahraich, ठीक है, गेहूँ के डंठल से हस्तशिल्प उत्पाद। ये देखिए कितना सुंदर उन्होंने बना रखा है इन लोगों ने, है ना, भगवान शिव गणेश जी के आकार को इतना अच्छे तरीके से रूप दिया हुआ है। आगे क्या है, शाहजार पत्थर बांदा का, शाहजार पत्थर बांदा का, हाँ यहाँ पे एक चीज़ ये देख सकते हैं कि शाहजार पत्थर जो है बुंदेलखंड क्षेत्र के बांदा जिले के पश्चिम में बहने वाली केन नदी। अब ये केन बेतवा वही नदी है जो केन और बेतवा आप लोग पढ़ते हैं, ये वही नदी है। पहले बेतवा बहती है, फिर केन आती है, यमुना में मिलती है। तो केन नदी से प्राप्त होता है, उसके बगल में ये पत्थर मिलते हैं। उसी पत्थर को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके, उस पर मेहनत करके, आकार दे के, काट के, इस पे ये शिल्प करके बहुत मेहनत से ये चीज़ें बनाई जाती हैं, ठीक है। ये देखिए पत्थरों पे कितने अच्छे तरीके से ये चीज़ बनाई गई है। चलिए एक इसमें और क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कि बुंदेलखंड के बांदा जिले की केन नदी प्रदेश की इकलौती और देश की दूसरी नदी है जो पत्थरों में रंगीन चित्रकारी करती है, ठीक है। इस नदी में मिलने वाले दुर्लभ पत्थर बेहद खूबसूरत होते हैं जो अपने भीतर दिखने वाली खूबसूरती के लिए मशहूर है। इन पत्थरों को शहजर पत्थर कहा जाता है। तो आप देखेंगे ना कि पत्थर इन नदियों के पास में पड़े हुए हैं और उसमें कोई पीले रंग में, हरे रंग का कोई डिज़ाइन बना हुआ है, कोई लाल रंग में इस तरह से बना हुआ है, तो इसी की बात हो रही है, ठीक है। चलिए अच्छा, यहाँ पे देखिए दूसरी नदी लिखा हुआ है केन नदी के बारे में। अब अगर आपको थोड़ा सा फैक्ट जानना हो तो आप ये पता करिएगा कि पहली नदी ऐसी कौन सी नदी है, मतलब कौन कौन सी ऐसी नदियाँ हैं जिनमें जो पत्थर हैं वो रंगीन रंगीन तरह के अलग अलग तरह के आपके आकृति उसमें बनी रहती है या डिज़ाइन बना रहता है या रंग मिलता है उन पत्थरों को। तो आप अपने नॉलेज के लिए इसको देख सकते हैं और अगर किसी को आंसर मिल जाए तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर दे दीजिएगा, जैसे आप लोग हमेशा करते आते हैं। चलिए हाँ, अब देखिए इस प्रश्न में क्या है, महाजनपद है एक तरफ और एक तरफ है उत्तर प्रदेश में आपको बताना है कि कौन से क्षेत्र में है, इस तरह से प्रश्न है। कभी-कभी प्रश्न बस इतना सा भी आ जाता है कि कितने महाजनपद ऐसे थे जो उत्तर प्रदेश में थे केवल, तो ऐसे आठ महाजनपद थे हमारे यूपी में, ठीक है। सोलह महाजनपद हम पढ़ते हैं तो आठ ऐसे थे जो सिर्फ और सिर्फ आपके उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। अभी यहाँ पे जो चार दिए हुए हैं उनको हम लोग देख लेते हैं। अब हमें बताना है कि कौन सा इसमें से सही जिला सुमेलित नहीं है, ठीक है। वत्स, उस समय जो वत्स महाजनपद था वो आज के क्या प्रयागराज जिले के आसपास में है? बिल्कुल है, ठीक है। कौशाम्बी इसका कैपिटल पड़ता था, राजधानी थी। पांचाल को देखिए, बरेली वाला क्षेत्र, फर्रुखाबाद और कन्नौज, ये भी ठीक है। इनके दो थे ना, पांचाल के दो राजधानियां थी, एक काम्पिल्य था, एक अहिछत्र था। तो काम्पिल्य आपको फर्रुखाबाद कन और इसके बाद कन्नौज और साइड में अहिछत्र, इस तरीके से देखने को मिलता था। शेड़ी, शेड़ी वाला जवाब देखेंगे तो ये लिखा है मिर्जापुर और सोनभद्र। नहीं, जैसे मान लीजिए कि ये अपना इस तरीके का ऐसे कुछ है यूपी का रफ, एक ऐसे मान लीजिए कि ऐसे करके कुछ अपना यूपी का ऐसे कुछ मैप है, ठीक है। तो ये सोनभद्र वाला जगह है, ये इसके बगल में मिर्जापुर वाला जगह है। तो क्या यहाँ शेड़ी थे? नहीं, छेदी वाले यहाँ थोड़ी थे। फिर उसके बाद मल्ल, मल्ल जो किंगडम है, ये मल्ल आपका कहाँ पे था? देवरिया साइड में। हाँ ठीक है, देवरिया ऊपर पड़ता है तो देवरिया साइड में ये था। लेकिन ये जो थी बुंदेलखंड क्षेत्र में थे, जो छेदी वाले थे। और कहाँ हम उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूरब साइड की बात कर रहे हैं, मिर्जापुर और सोनभद्र की, तो सी ऑप्शन गलत हो गया। अब देखिए टोटल आठ महाजनपद हैं जो कि आपके कहाँ देखने को मिलते हैं, आपको देखने को मिलते हैं उत्तर प्रदेश में। इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा इंग्लिश में, ठीक है, और इसको नोट कर लीजिएगा क्योंकि आता है प्रश्न इस तरीके से मिलान करते हुए। अब इसमें हम क्या-क्या देखेंगे? अच्छा, ये भी दिया हुआ है कि महाजनपद जो है वो आपका अंगुत्तर निकाय, जो आपका बौद्ध काम था, इसमें बौद्ध जो आपकी लेख लेखन थी ना, ये अंगुत्तर निकाय पुस्तक जो थी, एक उसमें आपको देखने को मिलता है महाजनपद, और जो जैन वालों के काम थे उसमें भगवती सूत्र में ये देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद ये है महाजनपद, और ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है ये भी लिखा हुआ है। इसको आप लोग देखते जाइए धीरे धीरे, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा रुक रुक के। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं। छेदी महाजनपद बुंदेलखंड क्षेत्र में स्थित था, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कुल आठ महाजनपद है। तो एक प्रश्न तो मेरा यहीं से हम लोगों का पूरा होता है कि कितने महाजनपद उत्तर प्रदेश में पड़ते हैं, आठ। अब महाजनपद और उनकी राजधानी देखते हैं और वर्तमान जो क्षेत्र है उसको देख लेते हैं तुरंत। देखिए काशी, तो काशी जो है वो आपका काशी क्षेत्र था, उतने ही लगभग वही उसकी राजधानी थी काशी, और आज का वाराणसी वही है। वत्स, ये जो वत्स आप देख रहे हैं महाजनपद, ये कौशाम्बी इनका होता था उस समय राजधानी, जो कि वर्तमान में ये प्रयागराज समझ लीजिए। कौशल समझ लीजिए, कौशल जो महाजनपद है वो श्रावस्ती है, श्रावस्ती गोंडा बस्ती वाला जो श्रावस्ती के आसपास का जो है ना, वो आपका आधुनिक अवध वाला जो क्षेत्र है वो आपका कौशल महाजनपद के अंतर्गत था। शूरसेन, शूरसेन आपको मथुरा के पास जाना पड़ेगा। पंचाल, देखिए पंचाल में उत्तरी पंचाल की राजधानी जैसा मैंने बताया ना अहिछत्र, तो ये बरेली है, वो गलती से आपको कन्नौज वगैरह बता रहा था, बरेली, बरेली और ऊपर पड़ता है तो बरेली अहिछत्र था। और दक्षिणी वाला क्षेत्र में और नीचे आएंगे तो फर्रुखाबाद पड़ेगा काम्पिल्य।
उसके बाद कुरु, कुरु का आपको पता है इंद्रप्रस्थ है ना, महाभारत में भी हम लोग पढ़ते आते हैं। तो मेरठ के आसपास का जो क्षेत्र है वो आपका कुरु महाजनपद था। चेदी, चेदी में सुक्तिमती, और ये है मल्ल, मल्ला जो है मल्ला बोल लीजिए, मल्ल बोल लीजिए, ये है कुशीनगर या फिर पावा, ये इनकी राजधानी थी। महाजनपदों का उल्लेख बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में है और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में मिलता है। महाजनपदों की राजधानी, और अब ये देखिए थोड़ा सा इसमें रिसर्च वाला चीज़ है कि महाजनपद की राजधानी देख लेते हैं और वो किस नदी के किनारे बसी हुई है ये भी देख लेते हैं। काशी गंगा के किनारे है, कौशाम्बी यमुना नदी के किनारे है, श्रावस्ती राप्ती नदी के किनारे है, ठीक है। और ये राप्ती नदी केवल इसके किनारे एक और शहर बसा हुआ है, कौन सी, कौन सा शहर बसा हुआ है? ये है अपना गोरखपुर। गोरखपुर भी राप्ती नदी के किनारे है। ये एक्चुअली आप देखेंगे ना श्रावस्ती, तो ये पश्चिमी राप्ती नदी देता है, उधर से ऐसे बहते हुए आती है ना राप्ती नदी, तो ये राप्ती नदी के किनारे श्रावस्ती भी है और गोरखपुर भी राप्ती, राप्ती नदी के किनारे है। मथुरा, मथुरा यमुना के किनारे है। काम्पिल्य, काम्पिल्य कहाँ पर है? ये आपका गंगा के किनारे है, जो अभी हमने फर्रुखाबाद ऊपर पढ़ा है। इंद्रप्रस्थ तो यमुना के किनारे है। सुक्तिमती, सुक्तिमती नदी के ही किनारे है और ये यमुना की सहायक नदी है, ठीक है। और कुशीनगर कहाँ पर है? गंडक के किनारे है। तो देखिए ये लगभग आठ महाजनपद हैं हमारे उत्तर प्रदेश में। इसका लगभग लगभग आप लोकेशन देख लीजिए, ये चेदी, ये वत्स, ये कौशल, पांचाल, सूरसेन, कुरु, ये मल और ये है अपना काशी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये महाजनपद के बारे में एक मैप है अपना। महाजनपद का भी आप लगभग लगभग लोकेशन देख ही लेंगे। ये गांधार, कुरु, मत्स्य, ये शूरसेन मथुरा, ये अवंती थी, है ना। उसके बाद ये चेदी, ये वत्स, ये इधर मल्ला, ये मगध, अंग, काशी, कौशल, पांचाल में देखिए काम्पिल्य, काम्पिल्य कहाँ है? ये काम्पिल्य लिखा है ना, तो ये काम्पिल्य आपका हो जाएगा कहाँ? फर्रुखाबाद। ये ऊपर अहिशत्र लिखा हुआ है, अहिशत्र बरेली, हस्तिनापुर, कुरु, इंद्रप्रस्थ, देखिए यहाँ यमुना ऐसे बहते हुए आ रही है, ठीक है। और एक आपका यहाँ पे अस्माका है, पौंड्यपुर इनका वो था, पौंड्यपुर इनकी राजधानी थी। चलिए अब दिया हुआ है इसमें कि एक स्टेटमेंट है मौर्य शासन के बारे में उत्तर प्रदेश में, और आपको ये बताना है कि इसमें क्या सही है क्या गलत है। इंग्लिश में इसको आप लोग रोक के पढ़ लीजिएगा इसका क्वेश्चन, ठीक है। जल्दी जल्दी हिंदी में ही देख लेते हैं। चलिए, उत्तर प्रदेश में मौर्य शासन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चंद्रगुप्त मौर्य के पिता थे, उनका नाम था सर्वार्थ सिद्धि मौर्य, ठीक है, सर्वार्थ सिद्धि मौर्य थे इनके पिता। कोलीय गणराज्य के अंतर्गत रामग्राम, जो कि गोरखपुर के पास मौर्य नामक छोटा राज्य स्थापित किया था इन्होंने।
चंद्रगुप्त मौर्य के ताम्रपत्र, जो कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है ना, ताम्रपत्र शिला लेके गोरखपुर के दक्षिणी भाग में सोहगौरा नामक स्थान पर मिला है। अब हम लोग अक्सर पढ़ते आते हैं कि सोहगौरा ताम्रपत्र शिलालेख यानी कि सोहगौरा सोहगौरा कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन हम पढ़ते हैं कि गोरखपुर में ये आपका यूपी में मिलता है, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य से जुड़ा हुआ है। लेकिन ये शहर का नाम क्या गोरखपुर के दक्षिणी हिस्से में मिलता है? तो बिल्कुल मिलता है, ये गोरखपुर के ही पास में मिलता है और ये भी सही है बिल्कुल। ठीक है, ये दोनों देख लीजिए, दोनों बिल्कुल सही है। क्या लिखा हुआ है? चंद्रगुप्त मौर्य के जो पिता थे सर्वार्थ सिद्धि मौर्य ने कोलीय गणराज्य के अंतर्गत गोरखपुर के रामग्राम के निकट मोरिया नामक एक छोटे राज्य की स्थापना की थी। मौर्य साम्राज्य की राजधानी पिपलीवन, पिपलीवाना लिखा है, पिपलीवन उसी स्थान पर था जहां आज गोरखपुर के जिले का राजधानी गांव स्थित है। राजधानी गांव जहां पर आज मौजूद है, उसी समय इनके मौर्य साम्राज्य की राजधानी पिपलीवन हुआ करती थी। चलिए अब आगे देखते हैं। ये सोहगौरा का वही वो ताम्र पत्र शिलालेख जो हम लोगों ने आपको बताया, ये वही है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है, तीसरी सदी ईसा पूर्व में। सोहगौरा एक प्राचीन गांव है, ठीक है, यहाँ थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। देखिए, सोहगौरा एक प्राचीन गांव है जो दो प्रसिद्ध नदियां राप्ती और आमी नदी के संगम पर स्थित है। तो यहाँ से मान लीजिए राप्ती नदी है गोरखपुर में, अभी हम लोगों ने पढ़ा, यहाँ आमी नदी है, इनके तट पर आपका एक जगह है, एक गांव है सोहगौरा, वहां पर आपको ये ताम्रपत्र वाली शिलालेख मिलती है। ठीक है, सोहगौरा तांबे के शिलालेखों में अकाल के दौरान, देखिए इसमें ये पत्र में, ताम्रपत्र में लिखा हुआ है कि एक अकाल पड़ा था, उस अकाल के समय में इनके राजा ने वहां पर एक खाद्यान्न के लिए, फूड ग्रेन के लिए एक भंडार का निर्माण करवाया था कि जब इस तरह का कभी भी कोई अब दोबारा से अकाल पड़ता है या हमें राशन देने की ज़रूरत पड़ेगी लोगों को, तो एक जगह उसको एकत्रित किया जा सके, ठीक है, भंडारण के लिए। आगे देखते हैं, ये इंग्लिश में इसको आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। फिर से ये देखिए साइट के बारे में, हम लोग का स्थल के बारे में है। इसमें क्या दिया हुआ है, गलत विकल्प चुनना है। मध्य पूरा पाषाण स्थल दमदमा प्रतापगढ़ जिले में है, ठीक है। मध्य पाष, पूरा पाषाण यानी कि मीजोलिथिक साइट है ये दमदमा, ये प्रतापगढ़ जिले में है। दमदमा में एक ही कब्र में हमें तीन मानव कंकाल बरामद हुए थे। तो वो जो स्टार्टिंग में आपको बताया था ना, ये यूपी पीसीएस 2016 का ही शायद प्रश्न है, सत्रह या सोलह का ही है कि दमदमा में एक ही कब्र में, उनका उस समय सवाल आया था कि कौन सा ऐसे स्थल का आपका कब्र है जहां, मतलब कौन सा ऐसा स्थल है जहां पर एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल देखने को मिले थे, ठीक है। तो three human skeletons have been found at a site, तो हमें चूज करना था कि कौन सा सही प्लेस है। तो ये कौन सा है, ये आपका दमदमा ही है, दमदमा प्रतापगढ़ जिले में पड़ता है। और दमदमा, अच्छा ये दमदमा प्रतापगढ़ जिले में पड़ता है, यहाँ लिखा है कि दमदमा झील भी प्रतापगढ़ जिले में पड़ता है। अब देखिए दमदम जो क्षेत्र है, दमदम जो स्थल है वो तो अपना प्रतापगढ़ जिले में है, लेकिन ये जो इसी के नाम से मिलता जुलता दमदमा झील है, ये दमदमा झील आपका हरियाणा में है। बस इसका बस इतना सा मकसद था कि अगर कभी कंफ्यूजिंग इस तरह की कोई लाइन आ जाए तो आप लोग फंसिएगा मत।
और ये याद रखिएगा कि सबसे अधिक सत्रह कंकाल मिर्जापुर जिले में लेखैया नामक पत्थरों की कब्रगाह पर पाए गए हैं। ठीक है, ये हिंदी में हम लोगों ने देख लिया इसको, और यहाँ पर ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर से देख लीजिए, ये आंकड़ा है कुछ जुड़ा हुआ उत्तर प्रदेश से, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा जो इंग्लिश वाले लोग हैं हमारे। अब देखिए, यूपी के सभी जिले अपने निर्यात में योगदान करते हैं। अब देखिए, ऐसे लगेगा कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, लगेगा कि सभी लिख दिया है। जिस तरह से यूपीएससी में पैटर्न फॉलो किया जाता है कि सब सही सब गलत, इस तरीके के जब शब्द आपको सभी वाक्य में दिखें तो उसको गलत मान लेना चाहिए, आमतौर पर ऐसा होता है। लेकिन यहाँ पर यह बिल्कुल सही है कि उत्तर प्रदेश के सभी जिले इस समय निर्यात में योगदान दे रहे हैं। दूसरा क्या दिया हुआ है कि राज्य सकल घरेलू उत्पाद, जिसको हम gross state domestic product GSDP भी बोलते हैं, उसके उत्पादन के प्रतिशत के रूप में निर्यात पहले साढ़े दस प्रतिशत था दो हज़ार बीस इक्कीस में, अभी जो दो हज़ार इक्कीस बाईस का हमारे पास आंकड़ा है उसके हिसाब से ये साढ़े ग्यारह परसेंट बढ़कर हो गया। तो, तो आप कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि हमारे जो सकल घरेलू राज्य उत्पाद के प्रतिशत के रूप में निर्यात कहीं ना कहीं बढ़ा है। दो हज़ार बाईस तेईस तक उत्तर प्रदेश निर्यात मूल्य, निर्यात का जो मूल्य था यानी एक्सपोर्ट की जो वैल्यू थी वो आप देखेंगे कि 21 बिलियन डॉलर के आसपास है और देश में इस निर्यात मूल्य के आधार पे ये पांचवें स्थान पर है। ये तीनों ही लाइन आपकी सही है, ठीक है। इस तीनों ही लाइन को आप लोग रोक के देख लीजिएगा, ये तीनों ही लाइन सही है। आंकड़ों का एक सवाल था ये। इसमें क्या दिया हुआ है, हम्म, ये एक आपका वो पढ़ने के लिए है कि लगभग ढाई लाख स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में, ढाई लाख स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ अपना उत्तर प्रदेश एक भूमि से घिरा राज्य है, जो कि इतना स्कोर किया था, इकसठ स्कोर किया था निर्यात तैयारी सूचकांक में, जिसको हम एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स कहते हैं ना, उसमें लगभग इकसठ नंबर के साथ सातवें स्थान पे था। यह देश की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। देखिए, ये उस समय के हिसाब से तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी, लेकिन इसको काट दीजिए, अब हम लोग हो गए हैं सेकंड नंबर पे। अभी कुछ समय पहले का न्यूज़ था, तमिलनाडु को हम लोगों ने पीछे कर दिया है, तमिलनाडु अब थर्ड पर आ गया है, फर्स्ट पे अब सिर्फ महाराष्ट्र रह गया है। और हमारा टारगेट क्या है, गवर्नमेंट का टारगेट ये भी है कि 2027 तक हमें एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनानी है यूपी को, ठीक है। ऐसा इसलिए करना है कि यूपी का योगदान लगभग बीस परसेंट हो जाए अपने देश के जीडीपी में। बीस परसेंट कैसे होगा, क्योंकि हमारा टारगेट है कि पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बननी है, पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बननी है, तो पाँच ट्रिलियन डॉलर में अगर उत्तर प्रदेश अकेला एक ट्रिलियन डॉलर योगदान देगा तो बीस परसेंट तक हमारा योगदान होगा। अभी ये कम है, अभी तो सोलह परसेंट के आसपास महाराष्ट्र का ही योगदान है, जो कि पहले नंबर पर है, पहले पायदान पर है। और इसमें क्या दिया हुआ है, ठीक है, ये आप लोग देख लीजिएगा, ये अपने सामने दिया हुआ है, इसको रोक के पढ़ लीजिएगा।
चलिए, ये भी एक आंकड़ा था कि एक इस तरह के क्वेश्चन एक्चुअली कई बार आ चुके हैं RO ARO में भी। तो इसमें सवाल ये है कि अपने उत्तर प्रदेश का कुल भारत के निर्यात में क्या योगदान है। वर्ष 2021-22 तक का हमारे पास पक्का वाला आंकड़ा था, तो एक एवरेज है, एक आइडिया होना चाहिए। तो देखिए 4 से 5% तक का हमारा योगदान रहता है, ठीक है। अब ये अचानक से बढ़ के 7-8% नहीं हो जाएगा, 4 से 5% इसलिए लिखा है, कभी 4.4 हो जाता है, कभी 4.8 हो जाता है, कभी 4.3 हो जाता है, तो रहता है 4 से 5% के बीच। और एग्जाम में भी आपको इसी के आसपास का इस तरह से ही ऑप्शन दिया, दिया हुआ मिलेगा, क्योंकि पहले भी इसी तरह से पूछा गया है। चलिए अब आगे देखते हैं, फिर से है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है कि उन 2019-20 से 2021-22 की अवधि में भारत के निर्यात हिस्सेदारी में भारत का कुल योगदान देखिए कितना रहा, 5.42% था 2019-20 में, और बाद में 21-22 में थोड़ा सा घट के कितना आ गया, 4.98, मतलब लगभग 5%। इसीलिए 4 से 5% का एक एवरेज बता दिया गया। 2022-23 में यूपी का निर्यात का मूल्य कितना था, लगभग पौने दो लाख करोड़ था। ये नहीं भी याद रहता है तो कोई बात नहीं, बस एक बार देख लीजिएगा। यूपी का निर्यात 2018-19 के दौरान साढ़े सोलह बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 2022-23 के दौरान 21 बिलियन डॉलर हो गया है। तो 2022-23 का जो लगभग एक आंकड़ा है उसमें हमारा देखिए एक्सपोर्ट वैल्यू कितना हो गया है, इक्कीस दशमलव सात छः आठ बिलियन डॉलर, ठीक है, twenty one point six eight billion dollar. और इसी के साथ हमारी रैंक क्या है, अभी देखिए हमने ऊपर पढ़ा है ना, यहाँ पे देखिए, यहाँ देखिए ये लाइन 2022-23 तक निर्यात मूल्य 21.68 बिलियन डॉलर के मामले में उत्तर प्रदेश में पाँचवें स्थान पर था। तो हमने जो निर्यात किया उस निर्यात का अगर आप वैल्यू निकालेंगे, मूल्य निकालेंगे, तो उस मूल्य के आधार पे 21.68 बिलियन डॉलर यानी कि इक्कीस दशमलव छः छः आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर, ये अरब डॉलर जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, उसमें उत, उसके हिसाब से उत्तर प्रदेश अपने देश में पाँचवें स्थान पर है। तो चार और राज्य थे जो हमसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और वही लाइन यहाँ पर उठ के दोबारा से आ गई है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये भी अच्छा सवाल था, निर्यात मूल्य के घटते क्रम में उत्तर प्रदेश द्वारा शीर्ष के तीन हमें गंतव्य देशों में से विकल्प चुनना है कि हमने जो एक्सपोर्ट किया, हमने जो निर्यात किया, तो कौन से टॉप थ्री देश हैं जहां पे हमने निर्यात किया है, ठीक है। तो चीन, अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात, इस तरीके से दिया हुआ है हमें। अब आपको बताना है कि इसमें से क्या सही है और कौन सा नहीं है। रुकिए क्वेश्चन थोड़ा ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। देखिए सबसे अधिक हमने किसको किया है, फर्स्ट नंबर पे सबसे हमारे तरफ से सबसे अधिक गया है निर्यात किस देश को गया है, यूएसए को गया है, यानी कि अमेरिका को गया है। दूसरे नंबर पे यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात को गया है या संयुक्त अरब अमीरात को गया है। और तीसरा, अब तीसरा अब आपको लगेगा कि चाइना आ जाना चाहिए क्योंकि इंडिया में तो हम इन्हीं तीनों का टॉप नाम पढ़ते हैं, लेकिन चाइना नहीं है। तीसरे नंबर पर है जर्मनी।
तीसरे नंबर पे क्या है? तीसरे नंबर पर है जर्मनी। ठीक है, हो सकता है आगे डेटा भी हो, फिगर भी हो, तो उससे और अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। इस प्रश्न को पढ़ लीजिएगा। चलिए, हाँ ये देखिए, ये टॉप टेन देश हैं, ठीक है, टॉप टेन देश हैं जहाँ पे हमने एक्सपोर्ट किया हुआ है। तो सबसे अधिक किसको किया हुआ है? देखिए इतनी बड़ी पिलर आपको दिख रही है, यूएसए अकेला है। सेकंड नंबर पे क्या है? यूएई। तीसरे नंबर पे देखिए क्या है? जर्मनी। चौथे पे फिर जर्मनी के बगल में यूके, नेपाल, इस तरीके से हैं। तो टॉप थ्री बस आपको ध्यान देना है कि उत्तर प्रदेश की तरफ से सबसे अधिक निर्यात गया था यूएसए को, फिर गया था यूएई को, और तीसरे नंबर पे गया था जर्मनी को। ये हमारे सामने है एक आंकड़ा था कि कितना कितने डॉलर का 2022-23 में, दो हज़ार एक मिनट, 2022-23 में लगभग चार बिलियन अमेरिकी डॉलर मूल्य के साथ अमेरिका राज्य राज्य के लिए, अपने उत्तर प्रदेश राज्य के लिए अमेरिका जो है सबसे बड़ा निर्यात बाजार था। तो यहाँ से सबसे अधिक हमने एक्सपोर्ट या निर्यात किस देश को किया? अमेरिका को किया। उसके बाद किसको किया? संयुक्त अरब अमीरात को किया। उसके बाद हमने किसको किया? जर्मनी को किया। उसके बाद भी आपका मन नहीं भरे और एक याद करना है तो किसको याद करना है? यूके को, यूनाइटेड किंगडम को। ठीक है, तो हो गया फर्स्ट यूएसए, सेकंड यूएई, देखिए सब यू यू से चल रहा है, बीच में घुस गया किसी तरीके से जर्मनी, ठीक है, और चौथे नंबर पे यूके। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये इसमें दिया हुआ है कि हमारी तरफ से कौन सा उत्पाद सबसे अधिक एक्सपोर्ट किया जाता है। तो देखिए टेलीकॉम सबसे अधिक है। टेलीकॉम के मामले में हमारा एक्सपोर्ट यानी तो सर्विस हो गया एक तरीके से, वो हमने सबसे अधिक एक्सपोर्ट किया। फिर हमने बुफेलो मीट सेकंड नंबर पे और कॉटन थर्ड नंबर पे, ठीक है, ये ये प्रोडक्ट है। और यही वही बातें जो हैं यहाँ पर ऐसे थोड़े से प्रॉपर तरीके से लिख दी गई हैं कि यूपी के निर्यात उत्पाद जो है किसमें किसमें कितने मूल्य का है, इसको आप लोग अच्छे से रोक के एक बार पढ़ लीजिएगा। लास्ट तक देखने की जरूरत नहीं है, बस अगर आपने स्टार्टिंग में देख लिया बुफेलो मीट सेकंड नंबर पे था, पहले पे टेलीकॉम था, तीसरे पे कॉटन था, आपका काम हो गया। चलिए अगला क्या प्रश्न है, बजट के ऊपर है। क्या है कि उत्तर प्रदेश का जो बजट है उसके ऊपर एक तीन स्टेटमेंट है, आपको बताना है। जीएसडी मतलब ये जो ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उत्तर प्रदेश का 2023-24 के करंट प्राइस पे, एक आपका अभी जो दाम चलता है ना नॉमिनल वाला, वो करंट प्राइस एक वो निकलता है, और एक आपका फिक्स्ड प्राइस में निकलता है जो बेस ईयर पे निर्भर होता है। तो ये बोला गया कि ये 19 परसेंट होगा जीडीपी ग्रोथ, अपने जीएसडीपी बोल दीजिए, स्टेट आ गया ना, तो जीएसडीपी जो ग्रोथ है, सकल घरेलू राज्य उत्पाद का जो आपका ग्रोथ प्रतिशत है वो 19 परसेंट होने जा रहा है 2022-23 की तुलना में, और वो होगा आपका इतना, इतने करोड़ होगा। The size और बजट का साइज कितना है, सात दशमलव सात लाख करोड़ है, साढ़े सात लाख करोड़ से थोड़ा सा ज़्यादा बजट का साइज था। बजट का साइज मतलब कि जो हम खर्चा करते हैं ना, वही बजट का साइज हो जाता है।
और इसमें बत्तीस हज़ार करोड़ के नई स्कीम भी हैं। देखिए आमतौर पे जब इस तरह के प्रश्न आए तो ये छोटी छोटी बारीकी वाले आमतौर पे सही होते हैं, ठीक है। अगर आपको रिस्क लेना हुआ तो आप इसको मान के चलिए कि तीसरा तो सही है, आपको तीसरा यहाँ कहाँ नहीं दिख रहा है तो इसको बी काट दीजिए कि मुझे तीसरा नहीं दिख रहा है। तीसरा मैं मान रहा हूँ कि ये स्टेटमेंट ठीक है। आपको जो पता होना चाहिए वो ये पता होना चाहिए कि बजट की साइज कितनी है और हमारा जो जीडीपी का ग्रोथ है, ठीक है, वो कितना होगा। ये दो चीज़ हमेशा पता होनी चाहिए। तो 19 परसेंट वाली बात बिल्कुल ठीक है, ये सात दशमलव सात लाख करोड़ वाली बात गलत है, ये साढ़े छः लाख करोड़ के आसपास वाली बात ठीक है। ठीक है, देखिए ठीक वही चीज़ हिंदी में लिखा हुआ है कि 2023-24 के लिए उत्तर प्रदेश का सकल राज्य घरेलू उत्पाद मौजूदा कीमतों पे, करंट प्राइस पे चौबीस लाख उनतालीस हज़ार एक सौ इकहत्तर करोड़ है अनुमान है, और 2022-23 की तुलना में ये 19 प्रतिशत की आपकी सकल घरेलू राज्य उत्पाद की वृद्धि दर हम अनुमानित कर रहे हैं। तो 19 परसेंट आपको याद रखना है। और बजट 2023-24 का आकार कितना है, करीब सात दशमलव सात लाख करोड़ रुपए है, नहीं, ये आपका सात लाख करोड़ से नीचे है, ये है छः दशमलव नौ लाख करोड़। बस इतना याद रखना है और कोई याद नहीं रखना है, ये याद रखना है और 19 परसेंट, बस ये दो पॉइंट याद रख लीजिए। बस यही दो पॉइंट लेके आपको एग्जाम में जाना है। 19 परसेंट छः दशमलव नौ लाख करोड़, उन्नीस परसेंट छः दशमलव नौ लाख करोड़। उन्नीस परसेंट क्या है, दो हज़ार बाईस तेईस की तुलना में दो हज़ार तेईस चौबीस में जो अपना वृद्धि दर है सकल घरेलू राज्य उत्पाद में, जिसको हम कहते हैं कि ग्रोथ रेट इन जीएसडीपी, वो उन्नीस परसेंट बोला गया है बजट के हिसाब से, और छः दशमलव नौ लाख करोड़ अपने बजट की साइज है। ठीक है, मतलब ये हमारा इतना खर्च का अनुमान है कि हम इतना ज़्यादा खर्च करेंगे तो वो बजट का साइज उसी से निर्धारित हो जाता है। बस ये दोनों आंकड़े आपको याद रखने हैं, जहां पे ये मिले उसके साथ खेल कर लीजिए। तो अगर इस स्टेटमेंट में आपको पता है कि दूसरा स्टेटमेंट गलत है तो देखिए सब सही है, नहीं, केवल दो और तीन सही है, नहीं, केवल दो सही है, नहीं, तो आपके तीन ऑप्शन हो गए खत्म। तो आपके पास एक ही ऑप्शन बचा, वन और थ्री। तो अगर आपको ये लाइन नहीं भी पता है कि नई योजनाओं पे कितने पैसे खर्चे किए गए हैं तो भी आप इससे निकाल ले जाएंगे। ये हमारे सामने वही चीज़ है जो हम लोगों ने अभी पढ़ा, छः दशमलव नौ लाख करोड़ का बजट का साइज है। चलिए फिर एक आंकड़े वाले चीज़ है। अब इसमें क्या दिया हुआ है, दो हज़ार इक्कीस बाईस में, अच्छा अब सारे उत्तर प्रदेश के जो सारे सेक्टर हैं उनका अभी मौजूदा आपके जो ये है ना करंट प्राइस, करंट प्राइस को जो अभी हम लोगों ने ऊपर क्या देखा था, मौजूदा कीमत, तो मौजूदा कीमतों पर अभी ये एक आपके हर एक सेक्टर का कंट्रीब्यूशन बताया गया है कि कितना कौन सा योगदान, कौन सा सेक्टर कितना योगदान दे रहा है। ठीक है, तो ऐसा कहा जा रहा है कि जो आपकी खेती एग्रीकल्चर सेक्टर है ये 28 परसेंट योगदान देती है उत्तर प्रदेश के अर्थव्यवस्था में, जो मैन्युफैक्चरिंग है निर्म ये आपका 24 परसेंट है और जो सर्विस सेक्टर है वो सैंतालीस परसेंट देता है। ठीक है, और पर कैपिटा जीएसडीपी जो है अपने उत्तर प्रदेश की वो कितनी है मौजूदा कीमतों पर, लगभग नवासी हज़ार, ये आपका है ना seventy nine thousand three hundred ninety six rupees, इस तरह से अस्सी हज़ार रुपये के आसपास पड़ता है। अब आपको बताना है कि इसमें से क्या स्टेटमेंट ठीक है, क्या स्टेटमेंट गलत है। चलिए आगे देखते हैं।
2021-22 में कृषि, कृषि का कितना योगदान है? 28 परसेंट, विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग का कितना है? 24 परसेंट और सेवा क्षेत्रों का सैंतालीस परसेंट। तो इसका देख रहे हैं, सेवा क्षेत्र अकेले लगभग लगभग पचास परसेंट पहुँच गया, तो ये बिल्कुल ठीक है। और 2021-22 में उत्तर प्रदेश की प्रति व्यक्ति जीएसडीपी यानी कि सकल घरेलू राज्य उत्पाद वर्तमान कीमतों पर लगभग प्रति व्यक्ति आय कितनी है? अस्सी हज़ार के आसपास। बस ये याद रखना है, seventy nine thousand three hundred ninety six के आसपास है, अस्सी हज़ार के आसपास में है। कितना? सेवेंटी नाइन थाउजेंड, ठीक है, उसके बाद तीन सौ छियानवे रुपये। बस एक ये आंकड़ा आपको याद रखना है, दो ऊपर बोला था याद रखने को, तीसरा ये मान लीजिए, और एक आइडिया कि अच्छा आ, सेवा क्षेत्र का कितना योगदान है, पचास परसेंट से ऊपर है क्या? नहीं, पचास परसेंट से ऊपर नहीं है, पचास परसेंट थोड़ा नीचे सैंतालीस परसेंट है। अब इसको कैसे याद कर सकते हैं? विनिर्माण जो मैन्युफैक्चरिंग है ये एक चौथाई के करीब है। एक चौथाई कितना होता है? पच्चीस परसेंट, तो ये कितना है? लगभग लगभग है, लगभग लगभग मतलब चौबीस परसेंट, तो इसका योगदान लगभग एक चौथाई है। सेवा क्षेत्र का लगभग लगभग आधा है, तो कितना हो गया? पचास नहीं हुआ सैंतालीस, और आपका ये हो गया चौबीस, तो इकहत्तर परसेंट के करीब हम पहुंच गए, और बाकी का इकहत्तर परसेंट से कुछ ऊपर योगदान पहुंच गए हम, ठीक है, चालीस और ये हाँ बावन परसेंट के करीब, इक्यावन बावन परसेंट पहुंच जाएंगे, और बचेगा कितना? सॉरी इकहत्तर बहत्तर परसेंट पहुंच जाएंगे, और लगभग जो अट्ठाईस परसेंट बचेगा वो हमारा कृषि क्षेत्र का हो गया। ठीक है, आगे देखते हैं। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है, इसके बारे में हमें बताना है, इसको इंग्लिश में आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, हिंदी में। उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास निगम के संबंध में निम्नलिखित कथनों का चयन करें। उत्तर प्रदेश जो राज्य औद्योगिक विकास निगम, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई। अच्छा, अगला क्या है? 2018 से उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास प्राधिकरण कर दिया गया, ये भी ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम का मुख्यालय कानपुर में, हाँ यूपीएसआईडीसी करके था ये। एक वहाँ पर ना लोकल जगह है कानपुर में, अवधपुरी कहते हैं हम लोग उसे, या फिर वो समझ लीजिए आपकी आईआईटी की तरफ जब आप जाने की कभी कोशिश करेंगे, आईआईटी कानपुर की तरफ, तो वहाँ पर बहुत फेमस है कानपुर में, काफ़ी जगह पड़ते हैं बीच में, जैसे कि गुरुदेव पड़ता है, उसके बाद वहाँ पे कानपुर यूनिवर्सिटी है, कानपुर यूनिवर्सिटी से दो किलोमीटर पहले ही ये यूपीएसआईडीसी पड़ता है। उसका नाम बदल के उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम मुख्यालय है, इसका मुख्यालय आपको कानपुर में ही मिलेगा, ये भी ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य, ये जो उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास अधिनियम है ये उन्नीस सौ छप्पन में बनाया गया था, नहीं उन्नीस सौ छप्पन में नहीं बनाया गया था, ये अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में आया था, ठीक है। यह आंसर में लिख लीजिएगा उन्नीस सौ छिहत्तर, ये सही है, बीस साल पहले ये इसमें लिख दिया है। उत्तर प्रदेश राज्य, उत्तर प्रदेश का जो औद्योगिक विकास अधिनियम है यानी उत्तर प्रदेश इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एक्ट, ये जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में आया था।
चलिए अब एक क्वेश्चन क्या है, ये एक सवाल है कि ये जो नेशनल हाईवे 19 है वो कौन सा शहर को नहीं जोड़ता है। तो एक बार आप मैप में जब भी देखेंगे, देखिए पहले तो नेशनल हाईवे का नाम दूसरा दूसरा था, अभी हाल में बदला गया है उसे। तो पहले जब एन एच टू हम कहते थे, नेशनल हाईवे टू, ये आपका दिल्ली से शुरू होके आ, आ, मतलब लगभग ये दिल्ली से शुरू होके और ये हावड़ा को जोड़ता था, लेकिन अब इसका अब इसका तरीका बदल दिया गया है। अब आप समझ लीजिए कि ये आप लीजिए आगरा, आगरा को पकड़िए, कानपुर आइए, प्रयागराज आइए, वाराणसी आइए, चंदौली, बिहार, उसमें फिर आगे सासाराम, गया, झारखंड में ऐसे एंटर करते हुए औरंगाबाद से होते हुए फिर आप पहुंचेंगे पश्चिम बंगाल में हावड़ा। तो ये जो है ये है नेशनल हाईवे 19, ठीक है। अब इसमें आपसे पूछ रहा है कि उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर इस हाईवे पे नहीं है। तो देखिए फिरोजाबाद, अकबर, अकबर नहीं अकबरपुर होना चाहिए ये, है ना, अभी आगे हम लोग देख लेंगे, कन्नौज और फतेहपुर। तो ये हमें बताना है कि कौन सा शहर नहीं है। देखिए इसके मैप से ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो पाएगा, फिर आपको आराम से आंसर मिल जाएगा। कन्नौज नहीं पड़ता है क्योंकि जब कानपुर से आप आगे बढ़ते हैं ना तो एक ऐसे इटावा की तरफ रास्ता जाता है, कन्नौज की तरफ जाता है। जब आप कासगंज की तरफ जाने की कोशिश करेंगे कभी भी, जो आपका फर्रुखाबाद साइड में पड़ता है, मथुरा कासगंज के लिए, जब आप कासगंज होते हुए मथुरा जाने की कोशिश करते हैं तब आपका ये कन्नौज वन्नौज का रास्ता पड़ता है। कन्नौज अपने इत्र के लिए बहुत फेमस है और हेनसांग यहीं पर आया था कन्नौज में, है ना, जब राजा हर्षवर्धन ने एक बहुत बड़ी यज्ञ की वो की थी ना, यज्ञ के लिए जब बुलाया था, प्रयागराज में भी यज्ञ के लिए उन्होंने कराया था, लेकिन कन्नौज के दरबार में वो उस समय राजा हर्षवर्धन के सामने गए थे हेनसांग। तो देखिए यहाँ पर क्या है, मैप में देखते हैं, मैप शायद होगा, हाँ देखिए ये रोडवेज वाला मैप है, ठीक है। अब इसमें आपको कैसे ध्यान देना है, आपको ध्यान देना है, ये देखिए ये है अपना आगरा, एक मिनट, ये ये देख रहे हैं आप, ये है आगरा। अब ये आगरा के पास से हमारा निकल रहा है एन एच नाइनटीन। अब ये एन एच नाइनटीन जो है ये आपका ऐसे फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, अकबरपुर, वो जो अकबर ऊपर लिखा था ना, ये अकबरपुर, कानपुर, फतेहपुर, ये ना मंझनपुर बीच में पड़ता है, फतेहपुर और प्रयागराज के बगल में प्रयागराज। फिर ये प्रयागराज के बाद आप देखेंगे आगे जाएंगे तो ये ज्ञानपुर जो है ये भदोही ज़िले में पड़ता है आपका, ठीक है। उसके बाद ये आता है वाराणसी, फिर ये चंदौली, चंदौली बिल्कुल लास्ट रहता है, कर्मनाशा नदी को आप पार करते हैं, बिहार पहुंचते हैं, फिर वहाँ से आपका ये आगे फिर ये ऐसे सासाराम होते हुए डिहेरी, गया, ऐसे फिर वो ऐसे मुड़ जाता है इधर औरंगाबाद, ऐसे आगे होते हुए निकल जाता है, ठीक है। तो ये आपके सामने एन एच नाइनटीन है। तो यहाँ पे आपको कहीं दिख रहा है कन्नौज पड़ रहा है कि नहीं? नहीं पड़ रहा है। देखिए कानपुर से ये अकबरपुर से औरैया, इटावा, इस तरीके से आप अलग हो गए, है ना। और यहाँ पर अगर आपको कन्नौज जाना हुआ तो आपके लिए ये रास्ता है जो एटा होते हुए अलीगढ़ होते हुए जाता है, तो इसलिए ये आपका कन्नौज इसमें नहीं पड़ता है। तो कौन कौन सा शहर की बात हो रही थी? फिरोजाबाद, फिरोजाबाद पड़ता है, अकबरपुर पड़ता है, ये अकबरपुर कर लीजिएगा इसको, कन्नौज नहीं पड़ता है, फतेहपुर पड़ता है, ठीक है।
ये मैप है, इस मैप में हम और क्या देख सकते हैं। अब देखिए जो लॉन्गेस्ट हाईवे आपका हो गया है वो आपका एन एच फोर्टी फोर हो गया है, ठीक है, एन एच फोर्टी फोर जो आपका लगभग जम्मू से शुरू होके कन्याकुमारी तक चला जाता है। अब एन एच फोर्टी फोर अपने यूपी में आप देख रहे हैं कुछ ही दूर तक पड़ रहा है केवल, ये मथुरा और आगरा यही दोनों शहर हैं अपने यहाँ एन एच फोर्टी फोर में, बस ये फिर ऐसे मुड़ गया, ये एन एच फोर्टी फोर में पड़ रहे हैं दोनों। एक बार इस मैप को आपका मन करे तो आप इसको जूम करके भी पढ़ लीजिएगा। और हाँ, यही दोनों नहीं, उसके बाद फिर ये मध्य प्रदेश में जब ये एंटर करता है एन एच फोर्टी फोर, रुकिए आपको दिखाते हैं, जब ये मथुरा, आगरा, उसके बाद ऐसे मध्य प्रदेश और फिर देखिए ललितपुर से होके गुजर रहा है, है ना। ये देखिए झांसी, ललितपुर, तो ऐसे कुल चार शहर हैं एन एच फोर्टी फोर पे भी अपने इस तरीके से पड़ रहा है। बस इतना ही जानने के लिए बहुत है, उसके बाद बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये मैप है, जितने काम भर का चीज़ है वही हमें केवल इसमें देखना है। चलिए अब आगे देखते हैं, कौन सा ऐसा शहर है उत्तर प्रदेश का जो कि अपने भारत के सबसे लंबे national highway N H forty four पे नहीं पड़ता है। ऑप्शन देखिए, आगरा, फिरोजाबाद, झांसी और ललितपुर। ठीक है, फिर से देखिए, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर भारत के सबसे लंबे राष्ट्रीय राजधानी मार्ग पे नहीं पड़ता है? ठीक है, सबसे लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग पे नहीं पड़ता है। चौरालीस है जो अपना सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग। तो देखिए अभी हम लोगों ने ऐसे देखा था इस तरीके से, ये अपना मध्य प्रदेश बीच में आ गया था, ये फिर से अपना उत्तर प्रदेश आ गया था और ये भी अपना उत्तर प्रदेश था। तो यहाँ था मथुरा, मथुरा, मथुरा के बाद था अपना आगरा, उसके बाद हम आगे आ गए थे, उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखे थे झांसी, ठीक है, और झांसी के बाद अपना आ गए थे ललितपुर। अब देखिए इसमें आपको आगरा दिख रहा है, आगरा सही है, झांसी दिख रहा है, झांसी सही है, ललितपुर दिख रहा है, ललितपुर सही है, फिरोजाबाद नहीं है, क्योंकि फिरोजाबाद किसके लिए है, एन एच नाइनटीन के लिए है, ऊपर हम लोगों ने देख लिया, राष्ट्रीय राजमार्ग उन्नीस पे पड़ता है वो। उत्तर प्रदेश अब पहला ऐसा देश राज्य होने वाला है जिसमें छः इंटरनेशनल एयरपोर्ट होंगे, छः अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे बनने बनाए जाने वाला एकमात्र राज्य बनने जा रहा है। और राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय फुर्सतगंज जो है ये अमेठी में स्थित है। Rajiv Gandhi national aviation university जो है वो अमेठी में स्थित है। ये ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, लेकिन क्या छः अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे बनने जा रहे हैं? नहीं, पांच बनेंगे हमारे यहाँ, ठीक है। देखिए ये पांच कौन कौन से हैं। देखिए पहले अयोध्या का जो एयरपोर्ट था उसका नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट पड़ने वाला था, बाद में इसका फाइनली नाम जो है वो यही है, महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम। उसके बाद दूसरा कौन सा है, कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तीसरा लखनऊ का चौधरी चरण सिंह है हवाई अड्डा।
और नोएडा में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जेवर वाला तैयार हो रहा है और अपना एक वाराणसी वाला लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये तो दोनों चल रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इनमें से आपको कह रहा है अब डांस के ऊपर है, इसमें से आपको बोल रहा है कि कौन सा ऐसा डांस है जो कि सही इसमें नहीं मैच हुआ है। ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया हुआ है, घूम घूम के उसको ही उठाया गया, क्योंकि इतने सारे डांस हैं कि आप इसको याद करने बैठेंगे तो अगर आप याद कर सकते हैं तो अच्छी बात है, वरना बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब देखिए, कर्मा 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 नृत्य महोबा का है, धुरिया नृत्य बुंदेलखंड का है, धीवर जो है वो बुंदेलखंड का है। तो धुरिया और धीवर, अगर आप केवल धीवर भी ध्यान रख लें धुरिया के साथ में तो भी आपके बहुत सारे प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे। धुरिया और धीवर दोनों ध से हैं, कहाँ पर है? बुंदेलखंड में। और नटवारी ये तो पूर्वांचल का है, ठीक है। तो कर्मा जो ये नृत्य है ये महोबा का नहीं है, ठीक है। कर्मा नृत्य अभी हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए कर्मा नृत्य जो है ये महोबा का नहीं है, ये आपका सोनभद्र जिले और उस तरह के कुछ सोनभद्र जिले में कुछ जनजातियां हैं उनके द्वारा ये किया जाता है। ये इस जनजाति का नाम देखिए, गोंड, बैगा, खैरवार, ये तीन जनजातियां हैं, गोंड, ठीक है, गोंड, उसके बाद आपका कौन सा हो गया, बैगा, उसके बाद आपका क्या हो गया, खैरवार। ये तीन ऐसे जिले हैं, बैगा, खैरवार और गोंड, ये तीन ऐसे जिले हैं जहां पर आपको ये तीन ऐसी जनजातियां हैं जो सोनभद्र जिले में ये परफॉर्मेंस करती हैं, ठीक है, इस नृत्य का। अब इनके हाथों में देखिए, इनके हाथों में आप देख रहे हैं कि इनके हाथों में आप देख रहे हैं कि ये पत्तियां और शाखाएं तोड़ के ये लोग नृत्य करती हैं, ठीक है। तो फिगर से देखिए कितना कुछ समझ में आने लगता है। Dhuriya dance is performed by Kumhar caste people. अच्छा हाँ, धुरिया नृत्य जो था वो बुंदेलखंड में कुम्हार जाति के द्वारा, महिलाओं के द्वारा वेश वेश में वो किया जाता है, महिलाओं के वेश में किया जाता है कुम्हार जाति के लोगों के द्वारा धुरिया नृत्य, ठीक है। और धीवर नृत्य जो है वो कहार समुदाय के द्वारा शुभ अवसर पर किया जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या, नटवारी नृत्य भगवान श्री कृष्ण की स्तुति में किया जाता है, यह अहिर समुदाय के लोगों द्वारा जन्माष्टमी और होली के दौरान किया जाता है, ठीक है। एक बार फिर से हम इस सारे नृत्य को देख लेते हैं। नटवारी पूर्वांचल, धीवर बुंदेलखंड, धुरिया बुंदेलखंड और कर्मा महोबा नहीं। अब हमें समझ में आ गया कि कर्मा नृत्य जो है वो आपका कहाँ पर है, सोनभद्र। हम्म अच्छा, अब देखते हैं कि इसमें से कौन सा नृत्य बुंदेलखंड का नृत्य नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए, अभी हमने ऊपर धुरिया देखा था, तो देखिए धुरिया घूम घूम के आता है, तो धुरिया आपको एकदम एकदम याद रख लेना है कि धुरिया नृत्य कहाँ का है, ये बुंदेलखंड का है, ठीक है। तो धुरिया नृत्य बुंदेलखंड का है। शौरा या शोरा डांस ये भी आपका कहाँ का है, बुंदेलखंड का है। राय ये भी है, लेकिन ये धोबिया नृत्य नहीं है, धोबिया नृत्य जो है वो पूर्वांचल साइड का है, अपने अपने पूर्वांचल साइड में इस नृत्य को किया जाता है। देखिए धोबिया नृत्य है, कितना बेहतरीन तरीके से ये सब रंगमंच पे नृत्य हो रहा है, है ना। ये धोबी समुदाय के लोगों द्वारा किया जाता है, बहुत अच्छा डांस है ये।
ठीक है, इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, इसको एक बार आप लोग इंग्लिश में देख लीजिएगा, ठीक है, और इसमें हिंदी में भी इसको पढ़ लीजिएगा कि धोबिया नृत्य आमतौर पर धोबी समुदाय के पुरुषों द्वारा किया जाता है। नृत्य के दौरान नर्तकों में से एक धोबी की भूमिका निभाते हैं और अन्य उसमें एक गधे का रूप अपना बना लिया। तो ये लोग उसमें अपना जो काम जो कर रहे हैं उसको दिखाने का बड़े अच्छे तरीके से रंगमंच के अपने नृत्य के सहारे उसके उससे वो बयान करते हैं कि हमारे किस तरह का काम चल रहा है, हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। यह नृत्य विवाह शुभ अवसर पर किया जाता है। चलिए, और ये आप जो देख रहे हैं ये कार्तिक के महीने में आपको बुंदेलखंड का एक लोक नृत्य है, ठीक है, इसको किया जाता है। कार्तिक, कार्तिक एक्चुअली एक, एक लोकल नृत्य है बुंदेलखंड का, कार्तिक भी है, ठीक है। कार्तिक, कार्तिक एक लोक नृत्य है, बुंदेलखंड में किया जाता है। ये कार्तिक के महीने में किया जाता है, इसलिए उसका नाम कार्तिक भी पड़ गया है, ठीक है। कार्तिक महीने में देखिए इसमें आपको साफ साफ लग रहा है कि श्री कृष्ण और गोपियां बन गए हैं लोग, है ना। चलिए, ये ये क्वेश्चन आया हुआ था कि हाथरस और कानपुर की परंपराएं किससे संबंधित हैं? क्या थिएटर से संबंधित है, नाटकशाला से, या फिर कोई शास्त्रीय संगीत से जुड़ी हुई हैं, लोक नृत्य से जुड़ी हैं, कबड्डी से जुड़ी हैं, किस चीज़ से जुड़ी हुई हैं? तो ये आपका ये जो थिएटर वाला प्रोग्राम होता है ना, थिएटर नाटकशाला, इससे ये कानपुर और हाथरस के ट्रेडिशंस या परंपराएं जुड़ी हुई हैं, ठीक है। ये देखिए लिखा है यूपी में हाथरस और कानपुर दो ऐसे जगह हैं जहां रंगमंच समृद्ध हुआ, इन्हें रामलीला और नौटंकी प्रमुख है। हाथरसी और कानपुर नाट्य शैली में संवाद और गायन के प्रस्तुति को नौटंकी कहा जाता है, ठीक है। तो नौटंकी कभी-कभी इस तरह से लिख के आता है ऑप्शन में कि कहाँ पे फेमस है, तो अपने उत्तर प्रदेश के लिए फेमस है। अच्छा, ये देखिए और, और भी कुछ नृत्य हैं, इंपॉर्टेंट नृत्य हैं, और ये उनका क्षेत्र है, बोला है कि कौन सा सही नहीं है, आपको ये बताना है, ठीक है। देखिए राहुला नृत्य बुंदेलखंड का है, तो बुंदेलखंड में बहुत ज़्यादा फेमस कई सारे नृत्य हैं, उनको अगर आप चार पाँच छः अगर उनको आप ध्यान रख लेंगे तो ऑप्शन को छांटने में बहुत आसानी हो जाती है। चारकुला नृत्य आपको तो आपको पता ही है, ये आपका ब्रजभूमि में किया जाता है। दिए वगैरह हाथ पे और सर पे रख के बहुत अच्छे तरीके से उसको बैलेंस बना के नृत्य किया जाता है। जोगिनी और ढेया ढेड़िया ये अवध में है। और मुरिया नृत्य जो है वो सोनभद्र में किया जाता है। नहीं, मुरिया नृत्य सोनभद्र का नहीं है, ये मुरिया अपने उत्तर प्रदेश का ही नहीं है, ये आपका एक्चुअली छत्तीसगढ़ का है, ठीक है। अब सोनभद्र से आगे जब आप चले जाएंगे ना छत्तीसगढ़, देखिए सोनभद्र से आगे आप दक्षिण में जाएंगे तो छत्तीसगढ़ की शुरुआत हो जाती है, तो वहाँ पे जाके नृत्य होता है। तो बस इसको इसीलिए एक कदम आगे बढ़ के इस ऑप्शन में डाल दिया गया था। तो मुरिया नृत्य छत्तीसगढ़ का है, अपने सोनभद्र का नहीं है। ये देखिए ये चारकुला जो आपको बताया ना कि ये दिए वगैरह का खूब बढ़िया सा बैलेंस बना के इस पर नृत्य किया जाता है, ये ब्रजभूमि का नृत्य है। अब एक म्यूजिक को लेके करते हैं। देखिए ठुमरी संगीत बहुत फेमस है, इस पे बहुत बार प्रश्न बने हुए हैं, है ना। गिरजा देवी जी हैं, उनका आगे शायद फोटो भी होगा, हाँ ये हैं। तो ठुमरी के ऊपर ये प्रश्न है, देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है।
इसमें लिखा हुआ है कि ठुमरी म्यूजिक के बारे में, इसको आप एक बार इंग्लिश में देख लीजिए, ठीक है। चलिए देखिए, ठुमरी संगीत के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठुमरी की उत्पत्ति उत्तर प्रदेश में हुई, बिल्कुल हुई। ठुमरी हल्की एवं आकर्षक होती है, चलिए ठीक है। प्रसिद्ध ठुमरी गायिका गिरजा देवी का जन्म लखनऊ में हुआ, नहीं, ये अपनी वाराणसी की हैं गिरजा देवी, ठीक है। देखिए इसमें वन और टू सही है और थ्री इसमें गलत है। ठुमरी, ठुमरी के बारे में ये थोड़ा सा अच्छे से लिखा हुआ है, ठीक है, इसको आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा इंग्लिश में, हिंदी अभी पढ़ के आप लोगों को बता देते हैं। देखिए पहले गिरजा देवी जी के बारे में देखते हैं। ये हमारी गिरजा देवी जी, गिरजा देवी जी को प्यार से अप्पा जी का नाम भी दिया गया था और ठुमरी की रानी के नाम से भी ये प्रसिद्ध हैं, ठीक है। तो गिरजा देवी जी को प्यार से अप्पा जी का नाम भी दिया गया था और ये ठुमरी की रानी के नाम से भी प्रसिद्ध थी। इनका जन्म वाराणसी में हुआ था और उन्नीस सौ उनचास में ऑल इंडिया रेडियो जो है इलाहाबाद में जब था उस पर गायन के साथ इन्होंने अपनी सार्वजनिक सफ़र की शुरुआत की, ठीक है। सार्वजनिक रूप से इन्होंने सामने उन्नीस सौ उनचास में ऑल इंडिया रेडियो में गाया था। बहुत अच्छी इंस्पायरिंग स्टोरी है इनकी, कभी आपके पास समय मिलेगा तो एक बार अच्छे से पढ़िएगा कि कैसे कैसे ये लड़के इतना आगे तक इन्होंने पहुंची हैं अपने मंजिल तक। देखिए ठुमरी उत्तर भारत का सबसे लोकप्रिय हल्का शास्त्रीय संगीत है जिसे 19वीं शताब्दी के दौरान लखनऊ के शासक वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह, अब आपको याद आया होगा जो अभी हम लोगों ने पिछले वीडियो में मकबरा एक देखा था इनकी पत्नी का, है ना, सब, बेगम सप्रू जो भी थी, एक बार आप देख लीजिएगा। वाजिद अली शाह के दरबार में विकसित किया गया था। उत्तर प्रदेश के मुख्य शास्त्रीय नृत्य शैली जो कथक है उसके साथ इसका मजबूत संबंध है, ठीक है, ठुमरी का, जिसके जिसके ये शाह जो है वाजिद अली शाह वो भी एक प्रतिपादक थे, ठीक है। समानांतर विकास में ठुमरी का एक प्रकार पूर्व में पवित्र शहर बनारस, जिसे वाराणसी के नाम से भी जाना जाता है, इसमें विकसित हुआ है, जहां गीत ग्रंथों की भावनात्मक व्याख्या पर अधिक जोर दिया गया था। ध्रुपद और ख्याल के विशुद्ध शास्त्रीय रूपों के विपरीत ठुमरी चाहे लखनऊ या बनारस से हो, दृढ़ता में दृढ़ता से पाठ आधारित होती है, ठीक है, जिसमें संग, ये आप आगे पूरा इसमें लिखा हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा, है ना, उसमें इसमें मतलब इस तरीके से इसका वर्णन किया हुआ है, ये आप देख लीजिएगा। और गिरजा देवी जी के बारे में था वो आप देख लीजिएगा, वो उनका लखनऊ में नहीं वाराणसी में जन्म हुआ था, ये गिरजा देवी है। आगे क्या दिया हुआ है, अच्छा ये थोड़ा से इस, ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में ना नेशनल कथक इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, लखनऊ में है। जनरल पोस्ट ऑफिस जो कानपुर का है उसको रंग थिएटर के समय में इस्तेमाल किया गया था ब्रिटिश काल में। और नॉर्थ सेंट्रल जोन का जो कल्चरल सेंटर है वो अपना प्रयागराज में है। देखिए वन और थ्री तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन टू वाला ऑप्शन इसमें गलत है।
देखिए, बाहर उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान लखनऊ में है, है ना। बहुत सारे जो संग, संगीत के आपको बड़े-बड़े संस्थान देखने को मिलेंगे वो आपके लखनऊ में ही हैं। और भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान कानपुर के जनरल पोस्ट ऑफिस, ये कानपुर में नहीं है, ये भी लखनऊ में ही मिलेगा आपको। जो वो जनरल पोस्ट ऑफिस था ना, उसको रंग थिएटर के नाम से भी जाना जाता था। ये प्रीवियस ईयर पेपर में आया हुआ है ये स्टेटमेंट। और उत्तर प्रदेश क्षेत्र, उत्तर मध्य, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र जो है ये आपका प्रयागराज में स्थित है, ये भी बिल्कुल ठीक है। इसके कई सारे रीजनल ऑफिस हेड क्वार्टर टाइप के हैं बने हुए हैं, लेकिन अपने उत्तर प्रदेश में प्रयागराज में ही है, तो ये आपको याद रखना, ये सांस्कृतिक केंद्र अपना प्रयागराज में ही है। चलिए देखते हैं। देखिए यही वो है जनरल पोस्ट ऑफिस लखनऊ का, जिसको रंग थिएटर के रूप में ब्रिटिश काल में इस्तेमाल किया जाता था। ठीक है। अच्छा देखिए सी एस I R के कुछ लैब हैं अपने उत्तर प्रदेश में और आपको उसमें मिलान करना है। अब इसमें यह पूछा है कि कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही है। ठीक है। Central drug research institute Lucknow में है, Central Institute of Medicinal Aromatic Plants Lucknow में है, Indian Institute of Toxicology Research Bareilly में है, National Botanical Research Institute Lucknow में। और आपको बताना है कि इसमें से क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, ये इंग्लिश में लिखा हुआ है और ये आपका हिंदी में लिखा हुआ है। ठीक है, अब देखिए केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान Central Drug Research Institute Lucknow में है, बिल्कुल ठीक। केंद्रीय औषधि सुगंधित पौधा संस्थान, जिसको अभी हम लोगों ने ऊपर क्या पढ़ा, Central Institute of Medicinal Aromatic Plants, ये लखनऊ में है, ये भी बिल्कुल ठीक है। Indian Institute of Toxicology Research, नहीं, जो ये विष, ये जो ये विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान है ये बरेली में नहीं है। बरेली में आपका क्या है, जो पालतू जानवरों के ऊपर एक है ना आपका इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो पालतू जानवरों के ऊपर रिसर्च के लिए आपका बनाया गया संस्थान है, उसमें, उसमें आपका वहाँ पर होता है रिसर्च वगैरह, और वो संस्थान आपका वहाँ पे बरेली में देखने को मिलता है। ये आपका लखनऊ में ही है। और राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान जिसे नेशनल बॉटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहते हैं, ये भी आपका लखनऊ में ही देखने को मिलता है। ठीक है, सी एस I R की कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लैब्स हैं, उसको आप लोग देख लीजिएगा। नेट पे भी अलग से सर्च करेंगे तो लिस्ट आ जाएगी, सारे देखने की जरूरत नहीं है, काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, लेकिन जो अपने उत्तर प्रदेश का है उसको ध्यान में रखना ज़्यादा जरूरी है। सी एस I R के बारे में देख लीजिए, 1942 में इसको स्थापित किया गया था। 1942 का कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि देश आज़ादी के पहले इस संस्थान को स्थापित कर दिया गया था। तो कभी भी इस तरह से भी लाइन आ जाए कि सी एस I R जो है वो नहीं, अब इसके बाद देखिए, अब देश आज़ादी के पहले स्थापित है, अब देश आज़ादी के बाद का कोई भी साल लिख देगा तो गलत हो जाएगा। अब आपको ये नहीं ध्यान रखना है कि 1960 गलत है कि 1970 गलत है, बस इतना पता है कि 1942 सही है। तो देश आज़ादी के बाद का कोई सा भी साल लिख देगा वो मेरा ऑप्शन गलत हो जाएगा, मतलब आपका जब सी एस I R lab को स्थापित करने के बारे में आएगा तब। ठीक है, आगे क्या लिखा हुआ है, कुछ और भी इसी तरह से इंस्टीट्यूट है, देख लेते हैं फटाफट। Sardar Vallabh Bhai Patel University of Agriculture और टेक्नोलॉजी, ये मेरठ में है।
ये बिल्कुल ठीक है मेरठ में, ऐसे जनरली आइडिया नहीं लगता है, लेकिन हाँ Vallabh Bhai Patel university of agriculture and technology भी मेरठ में है और चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी जो सीसीएस है वो भी अपना मेरठ में है। Food research analysis centre, खाद्य अनुसंधान एवं विश्लेषण केंद्र, हाँ लखनऊ में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, Indian institute of sugar cane research, इसको ध्यान रखिएगा, ये अभी अपना लखनऊ में है। National chamber of industries and commerce, अब देखिए ऐसे लगेगा कि national chamber of industries and commerce Kanpur में होना चाहिए, क्यों? क्योंकि ये कानपुर अपना कॉमर्शियल सिटी के लिए ज़्यादा जाना जाता है, है ना, इंडस्ट्री है, इसको मैनचेस्टर ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, लेकिन ये आपका आगरा में है। आगरा में national chamber of commerce and industries, राष्ट्रीय चैम्बर ऑफ उद्यान उद्योग एवं वाणिज्य, ये आपका आगरा में है। एक अपना ये क्वेश्चन है, हरदोई अपना सबसे अधिक बॉर्डर कहाँ शेयर करता है? अच्छा, हरदोई वो जिला है जो सबसे अधिक अपना बॉर्डर जो है उसकी सीमा सबसे अधिक जिलों से लगती है, ठीक है, तो ये हरदोई है। हरदोई कुल आठ जिलों से अपना बॉर्डर शेयर करता है। हरदोई हरदोई की सीमा आठ जिलों से लगती है। प्रयागराज की सीमा चित्रकूट और जौनपुर दोनों से लगती है। अब देखिए ये बॉर्डर जो शेयर होता है ना, जो उसकी सीमाएँ लग रही हैं, इस पर भी प्रश्न पूछते हैं ये लोग, तो आपको बस केवल एक आइडिया होना चाहिए जो इंपॉर्टेंट वाले जिले हैं। तो प्रयागराज की सीमा चित्रकूट और जौनपुर दोनों से लगती हैं, बिल्कुल दोनों से लगती हैं। आपको लगेगा कि जौनपुर से नहीं लगती होंगी, लेकिन जौनपुर से लगती हैं। और हरदोई और लखनऊ दोनों की सीमा बाराबंकी से लगती है। अब देखिए हरदोई का लखनऊ के साथ तो सीमा लगता है, लेकिन बाराबंकी के साथ कैसे लगेगा, क्योंकि बाराबंकी और हरदोई के बीच में लखनऊ आ जाता है। तो ये वाला स्टेटमेंट काटिए और यही गलत है, ठीक है। हरदोई की सीमा बाराबंकी से नहीं लेकिन लखनऊ से लगती है। आप मैप देखेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। हाँ चलिए, इंग्लिश वाला है ना ये मैप, ठीक है। देखिए इसमें आपको ऐसे आइडिया लगेगा। ये देखिए ये अपना सीतापुर है, ये अपने बाराबंकी है। अब देखिए बाराबंकी बाराबंकी और हरदोई के बीच में सीतापुर और लखनऊ खड़ा है, तो ये हरदोई और बाराबंकी का सीधा कांटेक्ट नहीं है। और जब आप बात करेंगे प्रयागराज की, ठीक है, ये हाँ देखिए ये वाला पॉइंट, अब ये अपना प्रयागराज है, तो प्रयागराज के साथ देखिए इतना हिस्सा जौनपुर का सीधा सीधा लग रहा है। उसके बाद ये ज्ञानपुर, मैंने आपको बताया था ना कि नेशनल हाईवे 19 ऐसे होते हुए जाता है, एन एच नाइनटीन ऐसे फतेहपुर, फिर ये कानपुर, फिर ये अकबरपुर औरैया, ऐसे होते हुए इटावा, फिरोजाबाद ऐसे होते हुए जाता है। ये मतलब ऐसे ऐसे होते हुए आता है, ये इसमें इसमें नहीं आता है, मध्य प्रदेश में नहीं जाता है। ये एन एच नाइनटीन है, ठीक है। चलिए अच्छा, जब ये मैप देख रहे हैं, हाँ ये मैप थोड़ा ज़्यादा क्लियर है। जब ये मैप देख रहे हैं तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं। नेपाल से कौन कौन से हमारे बॉर्डर, हमारे कौन से जिले टच हो रहे हैं ये देखते हैं। देखिए पीलीभीत एक, लखीमपुर खीरी दो, बहराइच तीन, श्रावस्ती चार, बलरामपुर पाँच, सिद्धार्थनगर छः, महाराजगंज सात। तो कुल कितने जिले हैं जो कि नेपाल को टच करते हैं? ये है सात जिले। अच्छा, लखीमपुर खीरी में हमें पता है कौन सा आपका बाघ वो है, ठीक है, टाइगर रिजर्व है, बाघ अभ्यारण्य है।
दुधवा, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान भी है यहाँ पे, राष्ट्रीय उद्यान समझ लीजिए कौन सा है, दुधवा। पीलीभीत में, पीलीभीत में टाइगर रिजर्व है। उसके बाद बहराइच में, बहराइच में कौन सा है, कटनिया घाट वन्य जीव अभ्यारण्य है। ये सात ऐसे जिले हैं जो कि नेपाल को टच कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अब क्लियर समझ में आ रहा है कि हरदोई और बाराबंकी के बीच में सीतापुर ने रोक लिया, ठीक है, लखनऊ सब टच कर रहा है। और हरदोई किसको किसको टच कर रहा है ये आप सामने देख सकते हैं, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, लखनऊ, उन्नाव, कानपुर नगर, कन्नौज, फर्रुखाबाद। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये आठ जिले हो गए, ठीक है। देखिए सबसे अधिक टच कर रहा है। चलिए ये अच्छा, ये आपका अभी हाल ही में बीओ में और बाकी भी पिछले पेपर में आया हुआ था, इस क्वेश्चन को पढ़ लीजिए, हिंदी वाला हम लोग देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अन्न तथा कृषि एवं वानिकी विकास के लिए अभिशाप माना जाता है? किस क्षेत्र में अन्ना प्रथा, अन्ना प्रथा, ठीक है, अन्ना प्रथा कृषि एवं वानिकी विकास के लिए अभिशाप माना जाता है बुंदेलखंड क्षेत्र में, ठीक है। इसको आप पढ़िएगा, ये पूरी एक अच्छी सी स्टोरी टाइप की है। इसमें बस इतना समझ जाइए कि चैत्र मास में बुंदेलखंड में एक प्रथा है कि फसल को काट दिए, जब काटी जाती है तो खेत खाली हो जाते हैं, उस समय जानवरों को खुला छोड़ दिया जाता है, ठीक है। और इसके पीछे किसानों का एक कृषि ज्ञान काम करता था। खुले खेतों में इन जानवरों के विचरण और चरने से उन्हें अपने खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में मदद मिलती थी। खेत में इन जानवरों का गौमूत्र और गोबर खाद का काम करता था। हालात बदले और किसानों ने मशीन से दोस्ती कर ली, गोवंश से नाता तोड़ लिया। नतीजा ये हुआ कि दूध देने वाले जानवरों के अलावा सभी को खुले में छोड़ दिया गया। तो गोवंश को जब अधिकांश किसानों ने हमेशा के लिए खुला छोड़ा तो यही जानवर किसानों के लिए एक बड़ी समस्या बन गए, क्योंकि अब ये समय समय पे नहीं, अब ये हमेशा के लिए चल रहे हैं। तो जब आपको आपकी फसल जब बड़ी हो रही है तब भी ये खुले पशु, आवारा पशु इसको खा पी रहे हैं, तो उस समय भी किसानों को अपना लॉस, अपना नुकसान देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो अन्ना प्रथा जो पॉजिटिव सेंस में शुरुआत की गई थी, अब वो काफ़ी परेशानी का सबब बन रहा है बुंदेलखंड क्षेत्र में। तो इसका आंसर क्या आपको याद रखना है, बुंदेलखंड। चलिए आगे देखते हैं। ये भी अच्छा सवाल है कि सबसे बड़ा जो सोलर पावर प्लांट है अपने उत्तर प्रदेश का, वो बन रहा है मिर्जापुर में, जापान की मदद से, मतलब सेटअप कर लिया गया है जापान की मदद से मिर्जापुर में। और रिहंद थर्मल पावर प्लांट सबसे बड़ा कैपेसिटी वाला थर्मल पावर प्लांट है अपने उत्तर प्रदेश का। दोनों स्टेटमेंट इसका सही है या दोनों स्टेटमेंट सही है नहीं है, ये आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पे ये याद रखिएगा कि जो सबसे बड़ा सोलर थर्मल प्लांट है उत्तर प्रदेश का वो कहाँ सेटअप हो रहा है, और रिहंद थर्मल पावर स्टेशन जो है वो लार्जेस्ट आपका कैपेसिटी थर्मल पावर स्टेशन है। अब यहाँ पर मिर्जापुर सही है कि जापान है, इसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा हिंदी वाला भी आपको बताते हैं। इसमें डायग्राम है क्या? हाँ, इसमें डायग्राम है। देखिए यहाँ पर ये है, जापान की मदद से यूपी का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा जो है solar thermal plant, solar thermal power plant, solar power plant जो हम लोगों ने देखा था, थर्मल नहीं सोलर पावर प्लांट, ये सौर ऊर्जा संयंत्र मिर्जापुर में स्थापित किया गया है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन यहाँ जो लिखा है ना कि जापान की मदद से स्थापित किया गया है, जापान हर जगह नहीं आता है, इस केस में फ्रांस है। और ये आपका पिछली बार यूपी पीसीएस के किसी एग्जाम में, किसी साल के एग्जाम में पूछा गया था या RO ARO में किसी में पूछा गया था कि किसकी मदद से मिर्जापुर में एक सौर ऊर्जा प्लांट, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया था। तो ये आपका किसकी मदद से किया गया था? फ्रांस की मदद से किया गया था। कहाँ पे किया गया था? मिर्जापुर में किया गया था। रिहंद ताप विद्युत केंद्र उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा क्षमता वाला विद्युत केंद्र है, ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ये बिल्कुल ठीक लाइन है। तो इसका केवल दो लाइन सही है। अब यहाँ बस थोड़ा सा ये देख लीजिए, आप डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से भी, जिले के हिसाब से भी देख सकते हैं इस मैप में, ठीक है, अपना एक आइडिया लग जाएगा आपको कि कहाँ पर क्या है। यहाँ लिखा हुआ है, इसको इंग्लिश वाले को आप पढ़ लीजिएगा, एक साथ कर देते हैं। हाँ, यूपी का सबसे बड़ा 75 मेगावाट क्षमता का सौर ऊर्जा संयंत्र फ्रांस की मदद से मिर्जापुर में स्थापित किया गया है, ठीक है। और जो रिहंद वाला एनटीपीसी के द्वारा स्थापित किया हुआ बिजली संयंत्र है, ये आपका लगभग 3000 मेगावाट इसकी क्षमता है। तो 3000 मेगावाट कितना हो गया? 3 गीगावाट हो गया, काफ़ी ज़्यादा क्षमता है ये। देखिए जो ऊपर हमने मैप देखा था ना, एक बार आप मैप को पॉज करके देख लीजिएगा फिर से दोबारा, ठीक है। देखिए हरदुआगंज कहाँ है, रोज़ा पावर प्लांट कहाँ पर है, टिबियापुर एक अलग है, परीक्षा एक अलग है, ठीक है। ऊंचा हार वाला तो आपको पता है कहाँ पर है, हर, तो ये सब एक आइडिया लग जाएगा। अब हम इस पर थोड़ा सा एक प्रश्न देख लेते हैं। ये हमारे सामने ताप विद्युत केंद्र है, ठीक है, और हमें बताना है इसमें कि कौन सा सही कौन सा गलत है। देखिए परीक्षा भी हमने ऊपर देखा तो परीक्षा झांसी के पास में है, ठीक है, आपको बुंदेलखंड में नीचे झांसी के पास दिखा था परीक्षा। मेजा, मेजा जो आपका थर्मल पावर प्लांट ताप विद्युत केंद्र है प्रयागराज में है। रोजा जो है वो शाहजहांपुर में, हरदुआगंज जो है वो आपका गाजियाबाद में है। अब ये हरदुआगंज जो है ये गाजियाबाद में नहीं है, कैसे? देखिए आपका लोकेशन आपको बताएगा। देखिए ये है हरदुआगंज, तो दादरी के पास में यहाँ कहीं गाजियाबाद है, इधर के साइड है ना। ये हरदुआगंज आपका कहाँ पर है? अलीगढ़ में, ठीक है। देखिए हरदुआगंज कहाँ पर? अलीगढ़ में है। और रोजा ताप विद्युत केंद्र यह यूपी के साथ साथ उत्तर भारत में निजी क्षेत्र की पहली ताप विद्युत परियोजना है, ठीक है। रोजा ताप वाला जो ये रोजा ताप विद्युत केंद्र है, रोजा थर्मल पावर प्लांट, और ये कहाँ पर है? शाहजहांपुर में है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं।
ये कुछ वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में है। महावीर स्वामी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सबसे छोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उत्तर प्रदेश का। हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सबसे बड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उत्तर प्रदेश का, ये आपको बताना है। महावीर स्वामी वन्य जीव अभ्यारण्य यूपी का सबसे छोटा वन वन्य जीव अभ्यारण्य है और हस्तिनापुर वन्य जीव अभ्यारण्य यूपी का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है। ठीक है, अगर इसमें कोई अपडेट हुआ होगा तो आपको एक दो वीडियोस में आगे जाके बता देंगे, ठीक है। इसमें शायद कुछ अपडेट एक दो हैं, वो आपको आगे जाके बता देंगे। और ये है, इसको आप लोग अच्छे से और देख लीजिएगा। महावीर स्वामी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? ये ललितपुर जिले में स्थित है। और हस्तिनापुर वन्य जीव अभ्यारण्य मुजफ्फरनगर, बिजनौर, इन सारे जिलों को मिलाकर वहाँ से गंगा जी भी बहती है ना, उन सब जगह पर है ये। काफ़ी बड़ा है क्योंकि हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, हस्तिनापुर वन्य जीव अभ्यारण्य काफ़ी जिलों में फैला हुआ है। चलिए अब ललितपुर के बारे में हम लोगों ने जनगणना में ये भी पढ़ा था कि उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनसंख्या घन घनत्व की जब हम बात करते हैं तो सबसे कम घनत्व वाला जो है वो कौन सा आबादी वाला आपका, आबादी नहीं, जो जनसंख्या घनत्व पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे कम कहाँ पर है, ये आपका ललितपुर में है, ठीक है। और सबसे अधिक कहाँ पर है? गाजियाबाद में है। ये कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, इनको आप देख सकते हैं। ये दूधवा जैसे देखिए, जैसे यहाँ पर लिखा है Dudhwa national park, Dudhwa national park Lakhimpur Kheri में है, उसी में किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य भी है। ये देखिए काफ़ी जिलों में फैला हुआ है। हस्तिनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सोहेलवा और ये सुहागी बरवा, ये सब आप जिले देखिए, ठीक है। इन जिलों को आप बताइएगा नोट करके कि Suhelwa wild life sanctuary, Suhelwa वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से जिले में है और सुहागी बरवा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से जिले में है, ठीक है। बाकी आप लोग देखते ही रहते हैं, तो इस ये फिजिकल मैप है, पॉलिटिकल मैप ज़्यादा फायदा देता है। चलिए अब हम ये देख लेते हैं कुछ वन्यजीव अभ्यारण्य हैं और उनको स्थापित कब किया गया इसके बारे में है। चंद्रप्रभा उन्नीस सौ सत्तावन, महावीर स्वामी 1977, हस्तिनापुर उन्नीस सौ संतानवे, सुहेलवा 1988। तो देखिए हस्तिनापुर का बस इसलिए ध्यान रख लीजिए क्योंकि सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, बाकी आपको नहीं भी पता है तो ये ध्यान रखिए कि उन्नीस सौ संतानवे में नहीं बना है ये, ठीक है, ये बना है 1986 में। और ट्रिक क्या है इसको याद रखने का कि 1986 में अपनी दूसरी राष्ट्रीय नीति आई थी शिक्षा के ऊपर, second national policy on education जो है वो आपकी 1986 में आई थी, तो 1986 इसका उत्तर है। चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अपने उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी है, तो वो कब है? उन्नीस सौ सत्तावन में है। अब उन्नीस सौ सत्तावन कैसे याद कर सकते हैं? आपको पता है कि बल बलवंत राय मेहता की समिति, या पॉलिटी में हम लोग पढ़ते हैं ना, बलवंत राय मेहता की समिति कब आई, बनाई गई थी कमेटी को? उन्नीस सौ सत्तावन में। तो ऐसे याद कर लीजिए कि बहुत पुरानी समिति थी पंचायती राज पर। तो सबसे पहला अपने जो सबसे पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य भी है अपने उत्तर प्रदेश का, वो कौन सा है? ये है चंद्रप्रभा, ठीक है। आ, हाँ, चंद्रप्रभा उन्नीस सौ सत्तावन हो गया, महावीर स्वामी, और उसके बाद हस्तिनापुर सबसे बड़ा वाला है तो उन्नीस सौ छियासी हो गया। दूसरा एजुकेशन पॉलिसी आया था उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। महावीर स्वामी सबसे पुराना है, ठीक है, इसको देख लेंगे एक बार फिर से। ललितपुर में पड़ता है, 1977 में बना था।
हाँ ये इस इस रिपोर्ट को पहले आप पढ़ लीजिएगा, हिंदी में इसको हम बता देते हैं क्या है। हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में दिया हुआ है, ये सब आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देखिए, दे अभी क्या है कि टाइगर सेंसस हुआ था 2022 में। देश में बाघों पर एक हालिया जनगणना रिपोर्ट के अनुसार सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य की पहचान एक नए क्षेत्र के रूप में की गई है, जहां पहली बार बाघों के फोटोग्राफिक साक्ष्य हमें मिले हैं। तो कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य मिले हैं? सुहेलदेव। तो अब आपको ये बताना है सुहेलवा, सुहेलवा वन्य जीव अभ्यारण्य, सुहेलवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से जिले में है, अब आपको ये बताना है। आपका ये टास्क है। अब ये भी देखना है कि यहाँ तक कौन कितने लोग पहुँचते हैं, ठीक है, कितने लोग देखते हैं लास्ट तक वीडियो। तो ये आप जरूर जवाब दीजिएगा, सुहेलवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है। और अभ्यारण्य जो है ये 1988 में स्थापित किया गया था और उत्तर प्रदेश के, चलिए ये आपका काम आसानी हो गया, यहाँ पे खुद ही लिखा हुआ है श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंडा जिले में स्थित है। ये एक मैप देख लीजिए, ठीक है, इसी मैप के साथ अपना एंड करते हैं 48 पॉइंट तक, फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। इसको अच्छे से देख लीजिए। देखिए, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा बाघ अभ्यारण्य, किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तीनों कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी में। कटर्निया घाट ये दिख रहा था, कटर्निया घाट कहाँ पर है? बहराइच में। सुहेलवा कहाँ पर है? बलरामपुर गोंडा के पास में। सुहागी बरवा कहाँ पर है? महाराजगंज में। टर्टल कछुआ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? वाराणसी में। चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? चंदौली में। कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? मिर्जापुर और सोनभद्र के बॉर्डर पे। रानीपुर टाइगर रिजर्व जो अपने देश का लेटेस्ट टाइगर रिजर्व के एक पहले, धौलपुर करौली के पहले है, चौवनवें नंबर पे है, ठीक है। रानीपुर टाइगर रिजर्व या तिरपनवें नंबर पर है, ये इसको आप लोग देख लीजिएगा कि तिरपनवें पे कि चौवन पे, इसको भी कमेंट करिए एक बार कि तिरपनवा है कि चौवनवा है, ठीक है। उसके बाद Mahavir Swami wild life sanctuary Lalitpur में है, ठीक है। और उसके बाद अब क्या बचा, national Chambal wild life sanctuary, ये एकदम चंबल जहाँ की कहाँ मिलती है, चंबल इटावा में आके मिलती है यमुना के पास में, तो वहाँ पर आपका है। इसको नोट कर लीजिएगा और इसी के साथ अपना 48 तक यहाँ तक रोकते हैं वीडियो, ठीक है। काफ़ी डिटेल बन गया है, तो आप लोग इसको यहाँ तक अच्छे से देख लीजिएगा, एग्जाम में बहुत सारे सवाल मिलने के चांस हैं आपके पास। तो यूपी वाला अपना यहाँ पे कंप्लीट करते हैं, यूपी वाला जीएस में कंप्लीट होने के बाद जीएस में अगला टॉपिक उठाएंगे, फिर बीच में एक हिंदी का भी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो अच्छे से आप लोग रिवाइज करते रहिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।